तो नेक्स्ट चैप्टर है popular uprising up to 1857 देखते हैं इसको, इसके बारे में क्या है। तो ये देखना अठारह की क्रांति से पहले पहले कुछ अपराइजिंग हुई थी, बहुत सारी अपराइजिंग हुई थी बेसिकली कुछ नहीं, बहुत सारी हुई थी बट इन सारी के अंदर कहीं पे भी नेशनल वाली फीलिंग नहीं थी, ठीक है। नेशनल वाली चीज, नेशनल वाली 1857 के रिवॉल्ट से चालू होगी और बाद में डेवलप होना स्टार्ट होगी। इनमें कहीं पे भी नेशनल फीलिंग नहीं है, ये अपने खुद के रीजन के हिसाब से, खुद को बचाने के लिए, खुद के फायदे के लिए, खुद की चीजों के हिसाब से काम करो, बाकी जगह फर्क भी नहीं पड़ा किसी को, जो भी चला इनका चलता रहेगा। तो ये हमें मेन मेन पढ़ने की मेन मेन कौन सी थी। इस साल UPSC में एक क्वेश्चन आया है रिवॉल्ट से, हालाँकि वो जो क्वेश्चन था वो इससे नहीं था, 1857 के रिवॉल्ट के बाद में था, लेकिन इनसे क्वेश्चन आ चुका है, इसी साल UPSC में आया। मैं बताऊँगा क्वेश्चन कौन सा आया था 2020 के अंदर। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अब देखते हैं, establishment of the British rule in India was not a sudden event but a slow and gradual process comprising many war and conquest. तो रिजल्ट क्या होगा, forceful subjugation of the Indians, people reaction, दो तरह से पीपल ने इसके रिएक्ट करा, एक तो POPULAR UPRISING हुई, रिवोल्ट रेबेलियन, और एक सोशल कल्चर रिफॉर्म हुए जो इसी टाइम पे चालू हुए। हमें मेन मेन चीजें पढ़नी है। तो जो POPULAR RESISTANCE था इस ड्यूरेशन का 1757, 1757 बैटल ऑफ प्लासी, 1857 जो अठारह सत्तावन की क्रांति थी उससे, इनके बीच में तीन तरीके थे POPULAR RESISTANCE दिखाने के। एक सिविल रिबेलियन, राजा महाराजा जो उनके जमींदार जिनसे ले ले रहे वो अपने वो रिबेल कर रहे हैं। एक ट्राइबल, ट्राइबल के फॉरेस्ट में घुस गए, उनकी जमीन ले रहे हो। पीजेंट मूवमेंट, पीजेंट्स का एक्सप्लोइटेशन कर रहे हो, उनके ऊपर लैंड रेवेन्यू टैक्सेस गलत तरीके लगा रहे हो। तो ये तीन चीज थे, अभी तक ये तीन चीज थे 1857 के रिवोल्ट से पहले पहले तक। ये तीन मेजर फैक्टर थे रिवोल्ट होने के पीछे। सिविल रिबेलियन के बारे में बात करते हैं, मैंने तो इसमें बोला कि ये कौन करते थे, रूलर या कोई ऑफिशियल्स वगैरह जिनसे आप जबरदस्ती उनके स्टेट को एक्वायर कर लेते वो, या लैंड जो भी लैंडलॉर्ड वगैरह होते थे। साथ में इनके जो सिविल रिबेलियन है इनके लिए मास बेस कौन प्रोवाइड करता था, वहाँ के जो भी रूलर है उसके अंडर के जो भी पीजेंट्स होते, आर्टिशन हो गए, सोल्जर्स हो गए वो। अब इसमें कुछ टर्म्स आएँगी, एक आगे जैसे पॉलीगर। तो पॉलीगर क्या है, पॉलीगर एक लैंडेड मिलिट्री, अ, जो क्लास है साउथ इंडिया के अंदर, एक तरह से आप समझते हो, एक तरह से आर्मी ही है। फिर एक है मतलब जिनके पास लैंड होता था खुद का। पीजेंट्स क्या है, पीजेंट्स बेसिकली किसान ही है, किसान या बोलो कि फार्म लेबर बोलो जो खेतों में काम करते हैं, वो छोटे किसान जो होते हैं उनको बोलते हैं peasants. So directly engage in the agriculture production. Tribal आदिवासी कौन है, जो जंगल में रहते हैं, ठीक है। और अच्छा डिफरेंस क्या है ट्राइबल्स के बीच में और पीजेंट्स के बीच में, क्या डिफरेंस है? डिफरेंस फ्रॉम पीजेंट, किस तरह से ट्राइबल और पीजेंट्स को आप डिफरेंस करोगे कि ट्राइबल्स का जो है, ट्राइबल लोग जो होते हैं वो आदि-, आदिवासी जो बोलते हैं, आदिवासी रिलेटिवली आइसोलेटेड रहते हैं, अलग रहते हैं। पीजेंट्स तो क्या होता है, किसान नॉर्मल लोगों से घुल मिल कर रहते हैं, ये बिल्कुल अपने जंगलों में अलग रहते हैं। प्लस क्लोजर एथनिक बॉन्ड, इनके जो बॉन्डिंग है नेचर के साथ भी और आपस में बहुत ज्यादा क्लोज होते हैं बजाय पीजेंट्स के। तो ये दो डिफरेंस आप बता सकते हो अगर पूछा कोई आपसे कि what is the basic difference between, uh, tribals and peasants, तो आप ये दोनों चीजें बोल दीजिएगा। आर्टिशंस आते हैं, तो आर्टिशंस में क्या होगा, आर्टिशंस कौन थे, ये वो लोग हैं जो वर्किंग क्लास है, जो आपने बोला आर्टिशन का मतलब है जो मजदूर क्लास है, तो उनको आप इसमें डाल सकते हो। Worker involve in the manufacturing of good by hand like cotton, wood, iron produce.
मोस्ट ज़्यादातर किसमें होते थे? ये इसको ऐसा कास्ट प्रोफेशन इसको डील करते थे। मान चलो किसी के खानदान में पहले से कोई कपड़े का काम करता था वो भी कपड़े काम करे, कोई पहले से लोहार का काम करता था तो वो लोहार। और यही रीजन है, कई सारे आपने देखा होगा आजकल कास्ट भी इसी हिसाब से डिवाइडेड, लोहार बोलते हैं, ठीक है, मतलब जिनको प्रोफेशन था उसी हिसाब से लोगों की कास्ट बन गई। तो ये कुछ बेस मैंने आपको बता दिया। अगर क्वेश्चन आ जाए, इन केस क्वेश्चन आ जाए कि इसके पीछे का बेस क्या था, तो आप ये चीजें इसमें बता सकते हैं कि तीन तरह के रिवोल्ट होते थे, civil, civil, civil rebellion, tribal और पीजेंट, उनके बारे में आप काफी कुछ लिख सकते हैं। अब हम बात करते हैं रिवोल्ट के अंदर, तो कॉजेज क्या है प्री 87 UPRISING के। तो कुछ कॉजेज तो हमने पहले देख लिए, अभी इससे पहले वाला नेशनल कॉन्शियस के अंदर, कॉन्शियसनेस के अंदर कि क्या क्या कॉजेज रहे, कैसे डेवलपमेंट हुआ, वो तो हमने देख लिए, तीन से चार, वो भी आप लिख सकते हैं। प्लस यहाँ देख लो, वो कौन से लिखोगे, वो वो चीज 1857 से पहले हुई, इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी मतलब लिख देना 1857 के बाद हुई, ठीक है। लॉर्ड लिटन की जो रिएक्शन पॉलिसी वो भी 1857 के बाद हुई, तो उनको भी छाप मत देना वहां पे। हाँ, ब्रिटिशर्स रूल का जो इंपैक्ट था वो आप बिल्कुल लिख सकते हैं, क्योंकि वो 1857 से पहले ही हो रहे थे, लैंड रेवेन्यू सिस्टम वगैरह, वो आप लिख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये थोड़ा सा ना ये ध्यान रखना कि आप जब हम पॉइंट लिखें तो टाइम ड्यूरेशन का भी थोड़ा ध्यान रखें कि किस रिवोल्ट के बारे में बात कर रहे हैं। पता चला आपसे रिवोल्ट आ गया 1857 से पहले कोई सा, और आप उसको तो सारे पॉइंट छाप के आ गए 1857 के बाद वाले, तो एग्जामिनर सबको लगेगा हमको बेवकूफ बना रहे हैं। तो थोड़ा सा टाइम गैप ध्यान रखें, इसीलिए मैंने बिल्कुल सेपरेट करा हुआ है। 1857 के पहले वाले बिल्कुल अलग है, 1857 रिवोल्ट बिल्कुल अलग है, उसके बाद वाले बिल्कुल अलग है, ताकि हमें क्लियरली पता रहे कि किसके बारे में हमें क्या पॉइंट लिखने हैं। तो आइए जरा देखते हैं, स्पेशली यहाँ भी मैं लिख दिया है क्या रीजन थे। तो पहला था devastating impact on the ruler and zamindar, ये पढ़ लिया हमने कैसे, क्योंकि इकोनॉमिक्स पॉलिसी से ये डायरेक्टली एक्सप्लोइटेशन कर रहे हैं, लेके जा रहे हैं जमींदार जमीन को, अपने चेलों को दे रहे हैं कि भाई तुम इतना हाई लैंड रेवेन्यू टैक्स दे नहीं पा रहे हो, तो आज से मेरा ये ऑफिशियल ये बंदा लेगा, उनकी जमीन उनसे छीन के किसी और को दे दी, तो एक ही हो गया। रूलर्स से ले लिया उनका जो किंगडम थी एक्वायर कर ली, किसके थ्रू, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, 1857 से पहले चल रहा है, डलहौजी आएगा 1848 के आसपास, तो डलहौजी डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स लेके आएगा और वो बहुत बड़ा रीजन रहेगा। तो आप ये बोल सकते हैं हाँ डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। और उससे पहले अगर और जाओगे तो सब्सिडी अलायंस सिस्टम किसका, वेलेस्ली का। तो दोनों चीजें आप कोट कर सकते हैं फिलहाल तो इस पॉइंट के अंदर। नेक्स्ट डिवास्टेटिंग इंपैक्ट। अब देखो फायदा क्या है कि इसमें बहुत सारी चीजें नहीं लिखी हुई। अब मैं जो भी चीजें बोल रहा हूँ, आपने नोटिस किया हो पूरे वीडियो के अंदर, यहाँ अगर मैंने एक या दो पॉइंट लिखे हैं तो मैं कम से कम दस पॉइंट उसके बारे में बोल रहा हूँ। तो ये थोड़ा सा एक बुक पढ़ने का एक्स्ट्रा फायदा होता है। ट्रस्ट करिए मेरी बात को, अगर आप सिर्फ मेरे वीडियो को ध्यान से देख रहे हैं और ये पॉइंट जो लिखे हैं ये भी पढ़ लोगे, उसके बाद एग्जाम में मतलब जब भी पीडीएफ को रिकॉल करोगे, सारे पॉइंट को रिकॉल करोगे और काम हो जाएगा। और एग्जाम से जब भी एग्जाम में जाए, मेंस एग्जाम से पहले एक बार दोबारा वीडियो को देख लेना, काफी हेल्प मिल जाएगी। प्रीलिम्स से पहले तो देखना ही है, बट प्रीलिम्स के बाद एक बार दोबारा अगर वीडियो देखोगे तो लिखने में थोड़ी सी मदद मिल जाएगी। Devastating impact of the peasants, ये बता दिया मैंने, रेवेन्यू पॉलिसीज की वजह से किसानों को तो उनको बोले छोड़ो यार तुम, तुम्हारी बस की नहीं है, तुम काम करो, अपनी खेती दो हमको, तो हम संभालेंगे। तो जो पहले किसान खुद की जमीन होती थी उसको अब इन्होंने रेंट वाला बना दिया। ये बता दिया, बात कर चुका सोशल इकोनॉमिक पॉलिसीज के अंदर किस तरह किया। तो new land revenue policies, peasant, ryotwari, Mahalwari, सबके बारे में बात हो चुकी है, मनी लेंडर के बारे में बात होगी। पीजेंट जो पहले ओनर होते थे अब उनको रेंटेड बोल दिया गया कि तुम रेंट पे रह रहे हो। और ये आपको पता कहाँ हुआ था, ये आपको पता कहाँ हुआ था, उसके देर आफ्टर क्लास डिफरेंस बढ़ा दिया। कैसे? रिलीजन के नाम पे, धर्म के नाम पे, हिंदू मुस्लिम के नाम पे बढ़ा दिया, कास्ट के नाम पे, ब्राह्मण और दलित के नाम पे। तो इस तरह से जो पोलराइजेशन है वो भी काफी ज्यादा हो गया इस ड्यूरेशन में। कास्ट और कम्युनिशन, कम्युनल जो डिफरेंसेस है वो बहुत ज्यादा बढ़ गए। देर आफ्टर जो कॉलोनिकल पॉलिसीज थी, जैसे कमर्शलाइजेशन करना, उसकी वजह से फेमिन आना स्टार्ट हो गया। ये सब पॉइंट मैं आपको याद करा रहा हूँ, बट पहले मैं बता चुका हूँ कमर्शलाइजेशन से कैसे फेमिन आया, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। फिर भी दोबारा बता रहा हूँ, जब सारे गेहूँ की जगह ये लोग गेहूँ हटा देंगे, उसकी जगह इंडिगो उगाएँगे, और जो गेहूँ थोड़ा बहुत उगेगा उसको ये लोग बेच देंगे बाहर, तो किसान के थोड़ी ना इंडिगो खाएगा, उसको खाने के लिए तो गेहूँ चाहिए, मतलब जो इस तरह की जो राइस वगैरह चाहिए वो मिलेगा नहीं, अब मिलेगा नहीं तो मजबूरी फेमिन आएँगे, मरेंगे भूखे। अब देखो 1870 से लेकर 57 तक 12 मेजर फेमिन आए, वो इनकी पॉलिसीज की वजह, कमर्शलाइजेशन की वजह से था। फिर cultivator were flogged, jailed and tortured, ठीक है। If non payment of the rent वगैरह, तो बुरी तरह से बुरा ट्रीटमेंट किया, बुरी तरह से मार रहे हैं, ठीक है, जला दे रहे हैं, जिंदा जला दे रहे हैं, हैंग कर दे रहे हैं ले जाके गाँव का, अगर आप पॉलिसीज नहीं दे रहे तो, मतलब जो उनकी पेमेंट का जो पैसे थे वो पेमेंट नहीं कर रहे ढंग से, तो करप्शन बहुत ज्यादा था। Seventy seventy eighty eighty ninety ninety percent आप लेके जाओ, जो किसानों को टेन परसेंट बचा, उस टेन परसेंट में भी इनके ऑफिशियल्स ले जाते थे, तो किसानों को इतना था कि बस वो सर्वाइव कर रहे जैसे तैसे बस। तो इतना ज्यादा करप्शन था, ये रीजन बन रहा है, बेस तैयार हो रहा है 1857 से रिवोल्ट से पहले का, मतलब जो अपराइजिंग थी उनके लिए क्या कॉजेस थे, तो कॉजेस आप देख रहे हैं क्या हो रहा है। मेन कॉजेज आप समझ में आ गए कि मेन कॉजेज ये होगा, इनकी जो खुद की पॉलिसी थी वही, जिस तरह इन्होंने अनेक्सेशन किया, जिस तरह इनका ट्रीटमेंट रहा, जो इनकी इकोनॉमिक पॉलिसीज रही, वही मेन रीजन है, और कोई रीजन नहीं होगा। डिवास्टिंग वही वापस वही सारे वही पॉइंट आ रहे हैं, देखो पीजेंट, आर्टिशन, रूलर, जमींदार, सारे वही पॉइंट आ रहे हैं जो आपको पहले बहुत सिंपल सी लाइन बता गया। अगर आप याद करो इससे पहले वाले चैप्टर में मैंने आपको बहुत सिंपल सा एक ही पैराग्राफ में सारे पॉइंट खत्म कर दिए थे, ये देखो यहाँ पे ये वाले ये, और अब मैं यही पॉइंट वहां डिटेल में बता रहा हूँ कि पीजेंट के ऊपर, आर्टिशन के ऊपर, वर्कर के ऊपर, एजुकेटेड मिडिल क्लास, यही पॉइंट तो बता रहा हूँ, बता कह रहा हूँ वहां पे। समझ आया? तो चीजें बहुत सिंपल है, अगर आप ढंग से सोचोगे, चीजों को लिंक करोगे तो बहुत आसानी से चीजें करोगे। मॉडर्न बहुत आसान है compare to art and culture या बाकी किसी सब्जेक्ट के, MODERN HISTORY सबसे आसान है। अगर ढंग से दो तीन बार पढ़ लिया जाए तो आराम से मेंस प्लस प्री सबके क्वेश्चन लगाए जा सकते हैं। वही आर्टिशन के ऊपर आ गया। अब आर्टिशन के ऊपर कैसे आ गया, मैंने बता दिया कि इंडियंस को क्या करेंगे भैया, तुम रॉ माल उगाओ, हम तुम्हें माल बेचेंगे, तुम हमारा माल लो। तो जो यहाँ पे बेचारे हाथों से कपड़ा बना रहे हैं उनके तो धंधा खत्म, उनको बोले चले काम करो, अब तुम्हारे बस की नहीं, तुम आओ और अब तुम आके खेती करो। मतलब जो इंडस्ट्री में काम कर रहे थे, जो पहले से आर्टिशन थे, उनको कर दिया उन्होंने पीजन बना दिया, किसान बना दिया। तो इसको बोलते हैं पीजेंटाइजेशन। पीजेंटाइजेशन क्यों? क्योंकि जब वो किसान बनेगा तो ही तो रॉ मटेरियल उगाएगा, और वो रॉ मटेरियल ईस्ट इंडिया कंपनी वाले ले जाएंगे और उनको बात माल बना के इंडिया में बेचेंगे। तो जो बंदा पहले कपड़े बनाया करता था, आजकल वो किसान बन गया है, और किसान बन गया, ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए क्या मंगा रहा है, रॉ माल। और उस, उस किसान को नुकसान क्या है, क्योंकि जब वो कपड़ा बनाता था तो उसको बहुत ज्यादा प्रॉफिट होता था। अब वो किसान बन गया, अब किसान बनने की वजह से उसको जो भी है टैक्स उसका seventy eighty percent East India company को देना पड़ रहा है। कुछ ले देगा थोड़ा बहुत बच रहा है उसमें करप्शन की वजह से वो भी जा रहा है उसके हाथों से, गलती से सूखा पड़ गया तो और ऐसी तैसी।
तो बुरे दिन आ गए आर्टिशन के बुरे दिन। फिर बाद में ये आर्टिशन रिवोल्ट के अंदर, मतलब जो भी अपराइजिंग होगी उसके अंदर एक रोल तो ऑब्वियसली बात है, बहुत बड़ा रोल प्ले करने ही वाले, जिनका धंधा चला गया, मान चलिए मैं हूँ, अज्यूम करते हैं मैं टीचिंग कर रहा हूँ, कल को मेरे से कोई टीचिंग छीन ले, मेरे को टीचिंग आप तो ठके लगा और जो पानी बतासे कुछ ऐसे बीच, ठीक है, अज्यूम कर ऐसा करते हैं। तो कल को जब मुझे मौका मिलेगा अंग्रेजों को मारने का, कि जो भी जिसने मेरे साथ ऐसा किया, तो मैं पीछे हटूंगा क्या? कभी नहीं हटने वाला। और यही चीज यहाँ पे होगी आर्टिशन के साथ। तो एक बेस तैयार करेंगे ये अपराइजिंग का आर्टिशन भी। फिर कॉन्क्वेस्ट ऑफ किंगडम, किंगडम लेके चले गए, जो आर्टिशन के ऊपर हाथ था, जो पेंटिंग बनाते थे, जो भी आर्टिस्ट थे उस समय का, राजा महाराजा खरीदते थे उनकी पेंटिंग्स को, ठीक है। या मैं बोलूँ कोई संगीतकार है, कोई नाचने वाला है, कोई डांसर, डांसर टाइप का है, कुछ है, अब वो राजा महाराजा की महफिल लगती थी, अब वो राजा महाराजा ही नहीं है, तो कोई महफिल ही नहीं है, कोई उनको सोना चांदी देने वाला नहीं है, तो कहाँ से धंधा करेंगे वो? मजबूरी में किसान बनना पड़ रहा है। प्रेजेंटाइजेशन मैंने आपको बता ही दिया कि इंडस्ट्री खत्म कर रहे हैं, हमारी इंडस्ट्री को डेवलप कर रहे हैं और हमको बोल रहा है तुम किसान बन जाओ। फिर एजुकेशन पॉलिसी आ गई, हमारा टेस्ट बदल दिया इंडियंस का। इंडियंस सब धोती कुर्ता पहन ही नहीं रहे, वो तो बोले हमको तो कोट ही पहनना है, तो कोट पहना था, जो बेचारा धोती कुर्ता बना रहा था उसका धंधा कम हो गया, उसको अपनी रेट कम करनी पड़ी, माल भी नहीं बिक रहा है, नुकसान में नुकसान हो रहा है। तो ये रीजन था कि इंडियन आर्टिस्ट जो थे वो पूरी तरह से अनएम्प्लॉयड हो गए इस ड्यूरेशन में, ठीक है। तो ये एक आर्टिस्ट के बारे में बात हुई। अब ट्राइबल्स के बारे में एक एक करके देखो मैं किस किस के बारे में बात कर रहा है, नोटिस करोगे ढंग से। सबसे पहले मैंने जमींदार और रूरल के बारे में बात करा, फिर मैंने पीजेंट्स के बारे में बात करा, फिर मैंने आर्टिशंस के बारे में बात करा, अब मैं किसके बारे में बात करने वाला हूँ? ट्राइबल्स के बारे में। समझ लो, एक एक करके सारे पॉइंट कवर कर रहे हैं। तो ट्राइबल्स में क्या है कि कॉलोनिकल एडमिनिस्ट्रेशन ने क्या करा कि पहले जो ट्राइबल जंगल, अब उसे बोला जंगल से निकल, क्योंकि जंगल में क्यों निकाल रहे हैं? क्योंकि जंगल में इनको अपने कैंप बना, कैंप लगाना है, जो फौज आर्मी के लिए तो जमीन, जमीन चाहिए। दूसरा जो जंगल के रिसोर्सेज है वो चाहिए, लकड़ी चाहिए शिप बनाने, शिप बिल्डिंग के लिए, ठीक। और भी जो रिसोर्सेज मौजूद है वो सारे रिसोर्सेज को एक्सप्लोइट करने के लिए इनको आदिवासी को भगाना पड़ेगा। तो आदिवासी को भगा रहे हैं, उनका जो आइसोलेशन में रह रहे हैं उनको दूर कर रहे हैं। तो इससे क्या होगा, वो आदिवासी बाद में, वो तो हाथों हाथ आदिवासी तो यही केस होगा, जब भी साथ, जब भी आप पढ़ने वाले हो तो आदिवासी बात करना नहीं करेंगे, वो तो जब भी ऐसा करेंगे हाथों हाथ इनके खिलाफ खड़े हो जाएंगे। हालांकि वो कोई भी अपराइजिंग सक्सेसफुल नहीं हो पाई इस ड्यूरेशन के अंदर। एक सेंट्रल अपराइजिंग ऐसी आएगी जो काफी थोड़ा देर तक सक्सेसफुल रही, बट बाद में उसको भी दबा दिया गया। तो क्योंकि इतने छोटे लोग, इतने छोटे ऐसा एक कम्युनिटी आदिवासी की इतनी बड़ी ईस्ट इंडिया कंपनी को नहीं हरा सकती थी। लेकिन ये एक बेस जरूर तैयार करेगा 1857 के रिवॉल्ट का और उसके बाद होने वाली अपराइजिंग का। So ended their relative isolation, encroach upon the tribal land, ठीक है, transform tribal relationship with land and forest, disallowed jhum and shifting cultivation. बता चुका एक जगह लगाते हैं, फिर वहां पे जो कल्टीवेट करते हैं, खेती उगाते हैं, उसको जला देते हैं और उसको छोड़ देते हैं एक दो साल के लिए, ताकि वापस से वो जो अपने न्यूट्रिशन है उसको रिगेन कर ले, जब तक कहीं और जाके, तो उसको इन्होंने बंद कर दिया पूरी तरह से। तो ये भी एक दिक्कत क्रिएट हुई इनके सामने, आदिवासियों के सामने। फिर introduce a large number of outsider, जबरदस्ती ट्राइबल के अंदर इन्होंने खुद के बंदे घुसा दिए जमींदार, क्योंकि वह जाएंगे तभी तो एक्सप्लोइटेशन कर पाएंगे, तो बहुत ज्यादा आउटसाइडर आ गए। Encourage influx of the Christian missionary आ गए इन ट्राइबल्स को। देखो आप अगर आप नोटिस करोगे ना तो इस ड्यूरेशन में जो इंडिया के अंदर क्रिश्चियनिटी फैली, और क्रिश्चियनिटी में भी मोस्टली मैंने कल आपको एक पॉइंट बताया था आर्ट एंड कल्चर के अंदर वाई एम सी ए, ठीक है।
यंग वुमेन क्रिश्चियन एसोसिएशन और यंग मैन वाला, तो वो अभी भी, वो अभी भी, अभी भी मौजूद है 2020 के अंदर। वो 2020 में अभी भी किसको टारगेट कर रहे हैं? ट्राइबल्स को, क्योंकि ट्राइबल्स को कन्वर्ट करना बड़ा आसान है, एजुकेटेड तो होते नहीं है, ठीक है, इनको जो बताया जाएगा मान लेते हैं। तो इनको यही एक रीजन था कि अ, अभी अंडमान निकोबार में था, कौन सा आइलैंड था, सेंट्रल आइलैंड, सेंट्रल आइलैंड, एग्जैक्ट नाम याद है ना आइलैंड का, वहाँ पे एक जॉन चाउ करके बंदा था, वो उनको पता है कि वो लोग अलग रहते हैं, फिर भी उनके पास जा रहा है, क्यों? क्योंकि उनको पता है ट्राइबल्स को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करना बड़ा आसान है। तो मिशनरीज का भी एक रोल बहुत ज्यादा रहेगा इन कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेशन का एक पार्ट ही रहेगा। सेंट्रल आइलैंड कुछ ऐसा आइलैंड था, हाँ सेनेटल आइलैंड, ठीक है, वो बिल्कुल सही है। तो ये आदिवासी बारे में बात बोली कि आदिवासी में ट्राइबल्स में क्या क्या प्रॉब्लम क्रिएट होगी। प्लस अगर ये आदिवासी कोर्ट को अप्रोच करना चाहेंगे तो भी नहीं कर सकते, क्योंकि एक तो बहुत लेंथी प्रोसेस है, प्लस इस समय क्या था कोर्ट के अंदर पैसा बहुत देना पड़ा, वकील हायर करना पड़ा, क्योंकि बेचारे के पास पैसा नहीं होता इतना, क्योंकि ये तो आदिवासी का काम क्या है कि उतना ही उगाएँगे जितना इनको जरूरत है उतने खाएँगे, तो पैसा कहाँ से लेके आएँगे। फिर न्यू लैंड रेवेन्यू सिस्टम आ गया, इससे क्या कर दिया, ट्राइबल जो प्रोडक्ट्स है उनको टैक्स लगाना स्टार्ट कर दिया उन्होंने, मनी लेंडर्स आ गए। ये सब कुछ की वजह से क्या होगा, फाइनली ये ट्राइबल्स भी इनके खिलाफ अपराइजिंग करेंगे, रिवोल्ट करेंगे। ट्राइबल्स के बारे में बात होगी। अब क्या है, devastating impact of the scholarly and priestly class, मौलवी पंडित उनके खिलाफ, उनके खिलाफ क्या होगा जरा देखो, मौलवी पंडित के साथ क्या होने वाला है कि जब ये किसी भी, अ, अ, जगह को कंक्वेस्ट करते हैं, मान लो अवध अनेक्स कर लिया, तो अवध अनेक्स करने से जो पंडित मौलवी जो उसके दरबार में होते थे, ठीक है, अ, जो अवध के नवाब के दरबार, दरबार में, उनको अच्छे खासे पैसे मिलते थे। अब वो जाने से हो गया पंडित मौलवी रह गए अकेले, अब क्या करें भाई, कैसे अपना खर्चा चलाएँ। प्लस मदरसा हो गया या मंदिर हो गया, जो भी ट्रस्ट चलते थे उनके लिए अच्छा खासा फंडिंग होती थी, वो फंडिंग राजा महाराजा प्रोवाइड करते थे। इन राजा महाराजा के जाने से उनकी फंडिंग रुक जाती है, तो फंडिंग रुकने से जो मदरसा चल रहा है, जो मंदिर में चल रहे हैं, या जहाँ पे लोग पढ़ रहे हैं, आके शिक्षा ले रहे हैं, ठीक है, तालीम ले रहे हैं, उन लोगों के लिए प्रॉब्लम क्रिएट होना स्टार्ट हो गया। तो बाद में यही पंडित और मौलवीज जो है, ये 1857 के रिवोल्ट में दिखाऊँगा, कई सारे मौलवीज ने पार्टिसिपेट किया था 1857 के रिवोल्ट में। तो मतलब देख, एक एक करके धीरे धीरे सारी क्लास इनके खिलाफ होती जा रही है। फिर colonial nature of the company's rule, मतलब क्या, वही मैं बता दिया कि मुगल आए यहाँ पे आगे बस गए, यहीं रहे, यहीं बनाया, बट इनका नेचर तो हमेशा से फॉरनर रहा, ये तो यहीं से लूटने का काम तो पता था। तो ये भी एक रीजन था, उनको पता था उस समय लोगों को कि ये यहाँ के नहीं है, ये यहाँ से लूट के लेके जा रहे हैं, हमारा माल सिर्फ यहाँ से लेके इंग्लैंड में बेच के जा रहे हैं। तो वो भी एक रीजन रहेगा अपराइजिंग के पीछे। तो कंक्लूजन क्या बोल सकते हैं, the East India Company rule had an adverse impact on the lives of almost all section of the Indian people. The exploitation, uh, ex-, uh, exploitative colonial practice led to massive impoverishment of the peasant artisan and forced them to rise in revolt against the British Act. ये पूरा आप कंक्लूजन में अच्छा खासा इसको लिख सकते हैं जैसे मैंने लिखा हुआ है। अब क्वेश्चन कैसे आएगा, discuss the various factors that were responsible for the uprising that took place in India in the pre, याद रखिएगा, pre 1857, 250 words छाप दोगे आराम से, 250 वर्ड तो क्या 500 वर्ड लिख दोगे, 750 वर्ड लिख दोगे, इतना ज्यादा इसके अंदर। अब मैं तो बोल रहा हूँ अगर आपको पूरा ऐसे लिखना है तो ऐसे छाप सकते हो इसमें 1200 1500 वर्ड का आप, क्योंकि इतना सारे पॉइंट आपको ऑलरेडी इसके बारे में पहले से पता है।
तो ज़्यादा आपको बोलो बट इंजीनियर हो ज़्यादा ज़्यादातर तो इंजीनियर को दो लाइन के चार लाइन करने तो आते ही अगर मैं आपको बोलूँ इसमें बढ़ा, बढ़ाने तो कहाँ बढ़ाओगे? सर ब्रिटिश की इकोनॉमिक पॉलिसी में छाप देंगे हम तो पाँच सौ पर तो क्या हज़ार वर्ड लिख देंगे वहीं भी रायतवारी सिस्टम है सारे सिस्टम एक्सप्लेन कर देंगे ये हो गया काम। तो वर्डिंग के हिसाब से हमको चीज़ें लिखनी पड़ती है बट कोशिश करना उतना ही लिखो जितना मैंने लिखा, इससे ज़्यादा लिखने की आपकी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आइए नेक्स्ट, अब आते हैं मुद्दे पे। इन सब में आप मुझसे पूछोगे सर इनमें प्रीलिम्स के लिए कौन सा इंपॉर्टेंट, तो अगेन बोलूँगा इनमें प्रीलिम्स के लिए एक भी पॉइंट इंपॉर्टेंट नहीं। अभी तक जो भी मैंने पढ़ा है उसमें कुछ भी आपको नहीं पढ़ना, कुछ भी प्रीलिम्स के लिए नहीं है। प्रीलिम्स के लिए आप कहाँ से अब आ रहे हैं। अब ये जो रिवोल्ट मैं एक स्टार बना देता हूँ, आप समझ जाओगे कि ये हमारे प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अब जो भी है ये सब प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। स्टार लगा दिया, आप समझ जाएँगे प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट आ चुका है। एक एक अपराइजिंग है, अच्छे से पढ़नी है, कोशिश करो याद हो जाए, मैं आपको टाइम दूँगा याद करने का। फर्स्ट, संन्यासी और फकीरी। अब नाम से पता चला संन्यासी हिंदू धर्म से बिलोंग करेंगे, फकीर मुस्लिम धर्म से बिलोंग करेंगे। कौन होते हैं ये लोग? ये एक तरह से आप ये मान के चलिए कि थोड़ा सा रिलीजियस वाइज थोड़ा ज्यादा इन्फ्लुएंस होता है। ये लोग रिवोल्ट करेंगे और वो कहाँ करेंगे? बिहार बंगाल रीजन ध्यान रखिएगा। किस ड्यूरेशन में, ड्यूरेशन इतनी खास इंपॉर्टेंट नहीं, बट फिर भी अगर आप ध्यान रखो 1763 मतलब लगभग ये वॉरेन हास्टिंग का टाइम होगा, कॉर्नवालिस का टाइम होगा। उस समय रिवोल्ट कब होगा? वॉरेन हास्टिंग रहेगा उस समय गवर्नर जनरल, और कॉर्नवालिस रहेगा। और बाद में कॉर्नवालिस के बाद जॉन शोरे भी आएगा, और जॉन शोरे के बाद में वेलेस्ली जब आएगा तब तक ये कुछ रहेगा, और वेलेस्ली के बाद ये पूरी तरह से सप्रेस हो जाएगा। वेलेस्ली इसको आगे पूरी तरह से खत्म कर देगा। हालाँकि काफी हद तक खत्म तो लॉर्ड वॉरेन हास्टिंग नहीं कर दिया था, स्टैंड जो पहले गवर्नर जनरल थे उन्होंने। चलो थोड़ा टाइम ड्यूरेशन देख के याद हो जाएगा। रिकॉर्डिंग हो रहा है, बंद तो नहीं है, ठीक है। चलो अब देखो मेन मेन पॉइंट देखते हैं। तो ये अब देखो संन्यासी फकीर नाम से पता चला है, तो हिंदू मुस्लिम होली मैन होते थे, ठीक है, और हिंदू मुस्लिम यूनिटी का भी एग्जाम्पल रहेगा ये। हमें एग्जाम के हिसाब से क्या याद करना है, मैं आपको पॉइंट अपने आप बता दूँगा, पहले हम पूरा पॉइंट पढ़ लेते हैं। Tradition of fighting against the oppressor, हमेशा से ही इनका ट्रेडिशन रहा संन्यासी फकीरी का कि जो भी ऑपरेसर होता है उनके खिलाफ ये फाइट करता है, सिर्फ इनके खिलाफ नहीं, इससे पहले जो भी राजा महाराजा आते थे उनके खिलाफ भी ये लोग खड़े हो जाते थे। क्या करते थे? रेड ऑर्गेनाइज करते थे। रेड का मतलब वही गुरिल्ला टैक्टिक, जाते थे रेड मार के और सामान लूट के भाग जाते थे। तो कंपनी फैक्ट्रीज और ट्रेजरीज वगैरह पे इन्होंने खुद की इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट बनाई। कहाँ पे? बोगरा एंड मेहमान सिंह, मतलब सॉरी इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट बनाई, बोगरा जी और मेहमान सिंह, दो बंदे हैं, बोगरा एंड मेहमान। इन्होंने खुद की इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट, संन्यासी फकीरी से बिलोंग करते हैं, खुद की इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट स्टेबलाइज कर दी इसी रीजन, बंगाल और बिहार रीजन के अंदर। इक्वल पार्टिसिपेशन था हिंदू और मुस्लिम्स का। लीडर्स कौन कौन से, ये तो क्वेश्चन आ सकता है इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट के पीछे, बट लीडर्स तो ये सारे हैं। अगर मैं आपसे पूछूँ इस पूरे में कितने पॉइंट हमको याद रखना है, तो सिर्फ पहला पॉइंट तो ये बंगाल बिहार रीजन, दूसरा पॉइंट ये वाला, एक सेकंड, एक सेकंड, पहला पॉइंट तो ये, दूसरा पॉइंट ये वाला बोगरा मानसी इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट, तीसरा ये वाला लीडर्स वाला, बस इसके अलावा कुछ याद नहीं रखना, तीन पॉइंट से काम हो जाएगा। तो आइए जरा देखते हैं लीडर कौन कौन थे।
एक तो मूसा शाह, एक मजलूम शाह, एक भवानी पाठक, देवी चौधरानी और चिराग अली शाह। पाँच तो हो गए कौन से? ये फकीरी लीडर्स हैं। वेयर एस आप बोलोगे सर फकीरी में भवानी पाठक, देवी चौधरानी, हाँ सपोर्टर्स, आप ये बोल सकते हो, सपोर्टर्स भी बोल सकते हो या लीडर्स बोल सकते हो, कंधे से कंधा मिला के चलने वाले, तो उनके सपोर्ट बोल दो, साथ बोल दो। वे संन्यासी में जब आएँगे, संन्यासी में आएगा केना सरकार और दर्जी नारायण, ठीक है, केना सरकार, दर्जी नारायण जो बंगाल में थे, दर्जी नारायण। तो ये पाँच नाम ऊपर और दो नाम, सात नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है और दो नाम ये भी इंपॉर्टेंट है, बोगरा और मानसिंह, जो इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट स्टाइल आए थे इसी ड्यूरेशन में। आगे क्या होगा, हिंदू नागा एंड गिरी आम संन्यासी जो पहले से ही मौजूद थे, इनसे अलग बात कर रहे हैं, संन्यासी के अंदर ही है, बड़ी अलग से बात कर रहे हैं। हिंदू नागा जो होते हैं या गिरी आम संन्यासी जो होते हैं, आपने सैफ अली खान की मूवी आई थी, आ, मुझे मूवी का नाम याद है अभी, उसमें वो संन्यासी टाइप बना था, वो वही उन्हीं के बारे में बात है, वही चीज़ है। सो ये पहले से ही आर्मीज जो होती थी अवध की, बंगाल की, मराठा, राजपूत, उनके अंदर पहले से ही ये लोग पोस्टेड थे, मतलब आर्मी के अंदर थे। ये तो चलो हम अलग से बात कर रहे हैं कि संन्यासी ने काम करा, कुछ संन्यासी ऐसे थे कौन से, हिंदू नागा संन्यासी हो गए या गिरी आम संन्यासी हो गए, ये पहले से ही डिफरेंट किंगडम के अंदर एज अ सोल्जर्स काम कर रहे थे। तो ज्यादा मुश्किल नहीं रहा इन लोगों को रिवोल्ट करना, क्योंकि इनमें काफी लोग तो पहले से ही किसी ना किसी आर्मी के अंदर मौजूद थे। चलो कुछ स्पेशल जो उनके लीडर है, लीडर का सपोर्ट करने के लिए सारे संन्यासी हो गए, इकट्ठे हो गए, ठीक है। तो इसी के साथ ये बस खत्म होता है। तीन से पॉइंट, तीन से चार पॉइंट याद रखने, दोबारा याद करा देता हूँ। फर्स्ट थिंग, कहाँ पे हुआ संन्यासी फकीरी? बंगाल बिहार के अंदर। कौन, किसने इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट बनाई इस रीजन के अंदर? बोगरा एंड मेमान सिंह ने। लीडर कौन कौन से? मूसा शाह, मजलूम शाह, भवानी पाठक, देवी चौधरानी, चिराग अली शाह, ये पाँच नाम है। इसमें दो नाम बड़े इंपॉर्टेंट है, भवानी शाह, देवी चौधरानी। हमको लगेगा ये संन्यासी से, बट ये फकीरी में ही बिलोंग करते हैं। फिर संन्यासी में कौन आएगा? केना सरकार जो बंगाल में था, काना सरकार जो बोलते हैं, और दर्जी नारायण जो कहाँ पे था? बिहार में। बिहार में दर्जी, बंगाल में काना, ठीक है। हिंदू नागा गिरी ये पहले से ही आर्मी के अंदर पोस्टेड थे। अब एक बंकिम चंद्र चटर्जी का एक नोबल है आनंद मठ, जिसे हमने वंदे मातरम भी जिसमें लिया है, उसने संन्यासी रिवेलियन के बारे में काफी कुछ लिखा है। तो आपसे क्वेश्चन आ सकता है कि संन्यासी रिबेलियन के बारे में इंफॉर्मेशन कहाँ से मिलती है, तो वो हमको मिलती है बंकिम चंद्र चटर्जी के नोबल आनंद मठ से। अच्छा, सप्रेशन कैसे होगा? वही मिलिट्री एक्शन करेगा वॉरेन हास्टिंग, काफी हद तक तो वॉरेन हास्टिंग सप्रेस कर देगा, जो बचा कुचा होगा वेलेस्ली आके खत्म कर देगा। तो ये होता है हमारा फर्स्ट रिबेलियन खत्म, संन्यासी एंड फकीरी। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट, चौर रिबेलियन। अब चौर रिबेलियन कहाँ पर है? ये मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर। मिदनापुर के बारे में बात करूँ, बुर्दवान मिदनापुर की ज्यादा होगा, एमसीबी, ठीक है। तो मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, वही बंगाल रीजन के आसपास मिदनापुर चौर रिबेलियन। अब इसमें क्या होगा, ये चौर ट्राइबल्स थे मिदनापुर डिस्ट्रिक्ट के, वो रिबेलियन करते हैं। और रिबेलियन के पीछे रीजन क्या था? फेमिन और इंक्रीज लैंड रेवेन्यू। ज्यादातर यही रीजन रहेगा, फेमिन और इंक्रीज, इंक्रीज जो लैंड रेवेन्यू होगा वही, बस खत्म चौर। और क्या याद रखना इसके बारे में, सिर्फ इतना सा जगह मिदनापुर, बस कुछ नहीं। आइए next, Rangpur and Dinagpur uprising.
कहाँ पे हुई? बंगाल में। क्या रीजन था कि देवी सिंह नाम का एक आप ये समझ लो लुटेरा था, तो उसका टेरर इतना ज्यादा था, लोगों में खौफ इतना ज्यादा था कि बड़ी मुश्किल थी लोगों को अपना काम करना, और लूट के लेता लोगों को। तो ये एक बैकग्राउंड में रीजन रहा इस रेवेलियन का, इस अपराइजिंग का, रंगपुर एंड दिंजपुर अपराइजिंग का, ठीक है। मतलब जो टैक्स लेने का जो तरीका था वो बहुत ही गलत था। ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा अपॉइंट किया गया था, तो जिस तरह से टैक्स लेता था वो बहुत ही गंदा तरीका था, बहुत ही मतलब, मतलब लोगों को मार देना, जिंदा जलाना, लटका देना, वो सारे कांड करता था। तो ये एक रीजन तैयार हुआ इस अपराइजिंग का। अब यहाँ पे कौन लीडर, कौन है लीडर का नाम देखिए, दर्जी नारायण। दर्जी नारायण यहाँ पे लीडर है। कौन सा दर्जी नारायण सर? ये वाला दर्जी नारायण है क्या? ये वाला, हाँ समझ गए, दर्जी नारायण, यही संन्यासी वाला दर्जी नारायण जो पीजन लीडर है। अब ये एक्चुअली मैंने इसके बारे में सर्च किया था गूगल पे, तो एक जगह तो इसका नाम कुछ और बता रखा दर्जी नारायण, एक जगह बोला कि ये दर्जी नारायण यही है जो यही बिहार वाला है। तो मैं दो जगह पढ़ा, मैं दोनों के एक जगह एक जगह कुछ और लिखा, एक जगह सेम लिखा। तो खैर इस पर हमको नहीं जाना कि सेम है या नहीं है, क्योंकि कोई पूछने वाला बंदा नहीं है कि यही वो बंदा है। नाम आप ध्यान रखिएगा कि रंगपुर दिंगपुर में तो दर्जी नारायण ही है पीजन लीडर। फिर भी अगर किसी को कभी पता चलता है बता देना मेरे को कि सेम है नहीं। मैंने दो जगह सर्च कर लिया, दो यूट्यूब पर दो साइट को, काफी सारा पढ़ने के बाद मुझे पता चला, तो मत करना, टाइम वेस्ट है। तो दर्जी नारायण अगेन यहाँ पे आ गया, आर्म रिबेलियन पीजन लीडर है, फॉर्म खुद की गवर्नमेंट बनाता है, स्टॉप रेवेन्यू पेमेंट बना करता है और एक चार्ज लगाता है, ये काफी इंपॉर्टेंट है, इंसर इंसर्जन चार्ज या दिंग खर्चा अपने रिबेलियन के एक्सपेंसेस को लगाने के लिए। तो क्वेश्चन ये आ सकता है कि इंसर्जन चार्जेस है या जो दिंग खर्चा है ये किसने लगाया, दर्जी नारायण, या ये किस अपराइजिंग के अंदर लगा, तो ये लगा रंगपुर और दिंगपुर अपराइजिंग के अंदर, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा इसको ध्यान रखिएगा, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है यहाँ पर प्रीलिम्स के लिए। लीडर का नाम इंपॉर्टेंट है और किसने टेरर बना रखा था ये इंपॉर्टेंट है, देवी सिंह। हिंदू मुस्लिम का इक्वल पार्टिसिपेशन है, ये आपको बार बार याद करने की जरूरत नहीं है। एक दो ही अपराइजिंग ऐसे है, जब मोपला अपराइजिंग आएगी आगे, तो मोपला के अंदर बाद में कम्युनल में तब्दील होगी, तो एक दो ऐसे जहाँ हिंदू मुस्लिम बिल्कुल स्ट्रेन हो गया, बाकी सबके अंदर हिंदू मुस्लिम का इक्वल पार्टिसिपेशन था। तो इसमें कोई स्पेशल याद करने की जरूरत नहीं, ना ही यही याद करने की सप्रेशन मिले, जितनी अपराइजिंग खत्म होगी उसको मिलिट्री फोर्सेज ही सप्रेस करेगी, ठीक है। तो उसको भी स्पेशली पढ़ने। ओके, तो रंगपुर एंड दिंगपुर अपराइजिंग हो चुका। क्या याद रखना, रंगपुर दिंगपुर की लोकेशन बंगाल, कौन ने टेरर बना रखा था देवी सिंह, कौन आया यहाँ पे दर्जी नारायण, क्या क्या ऐसे क्या स्पेशल चीज की दर्जी नारायण है इस भाई साहब ने एक इंसर्जन चार्ज या दिंग खर्चा लगाया, बस एक पॉइंट दो पॉइंट तीन पॉइंट खत्म ये वाला। आइए नेक्स्ट, और ये चौथा पॉइंट ये भी है बंगाल वाला। अब आता है हो एंड मुंडा अपराइजिंग, ये काफी इंपॉर्टेंट हो एंड मुंडा अपराइजिंग। तो ये लोकेशन वाइज बहुत इंपॉर्टेंट है, छोटा नागपुर एंड सिंहभूम, यहाँ पे ये अपराइजिंग स्टार्ट हुई। मुंडा कौन है, मुंडा अपराइजिंग के बारे में बात करते हैं, इसमें भी स्पेशली मुंडा के बारे में बात करनी है। हो बस खत्म हो गया, हो तो इतना ही है कि बस छोटा नागपुर यहाँ पे बस लोकेशन वाइज खत्म, और ज्यादा नहीं पढ़ना। मुंडा अपराइजिंग में स्पेशल चीज पड़ता है इसी में, ये दो अपराइजिंग अलग अलग है, हो एंड मुंडा, तो इन दोनों के लोकेशन कर ली, लोकेशन वाइज दोनों की सेम है। मुंडा के बारे में स्पेशल बात करें, हो के बारे में बात नहीं करें, उसमें कुछ खास है नहीं।
तो मुंडा अपराइजिंग में क्या है, इनका मकसद ये था कि जो दिकूज है, दिकूज का मतलब आउटसाइडर, जो लोकल लोग वहाँ बिलोंग नहीं करते, ट्राइबल पीपल हैं ये लोग, तो ट्राइबल पीपल के इलाके में वही बताया था, ट्राइबल का रिवोल्यूशन का रीजन बताया कि बाहर से लोगों को जबरदस्ती लेके आ गए। तो जो दिकूज होते हैं या आउटसाइडर है, उनको भगाना और वापस से मुंडा का डोमिनेंस स्टेबलाइज करना ही इनका काम था। किसके खिलाफ थे? कुतकाती सिस्टम या जॉइंट टेन्योर और बेत बेगारी। जॉइंट टेन्योर का मतलब वही है कि एक साथ मिलके आप जो जबरदस्ती का है कि आप आओ हमारे साथ मिलकर काम करो, इतना आपको हम जो रेंट देंगे, तो उस जॉइंट टेन्योर के खिलाफ थे। और बेत बेगारी का मतलब है फोर्स लेबर के, जबरदस्ती आइए आपको काम करना करना पड़ेगा वरना आपको मार देंगे कर देंगे, तो उसके लिए जो पैसा मिल रहा है वो ना के बराबर है। तो इन चीजों के खिलाफ इन्होंने आवाज उठाई। इनका लीडर था वीरसा मुंडा, बहुत ध्यान से सुनिएगा, नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, वीरसा मुंडा, जो खुद को क्या बोलता था, धरती अब्बा, धरती का बाप, धरती अब्बा। और ये किस सेक्ट को बिलोंग करते थे? वैष्णवा। वैष्णवा कल ही की क्लास में कवर हुआ है रिलीजन के अंदर, जो आर्ट एंड कल्चर के अंदर। बस इसमें क्या याद रखना है, अगेन बता देता हूँ, एक पॉइंट ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, दूसरा किसके खिलाफ आवाज उठाई ये इंपॉर्टेंट है, तीसरा लीडर का नाम इंपॉर्टेंट, तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट है यहाँ तक। अब क्योंकि ये रिवोल्ट हुआ तो इसके लिए फिर कॉन्सिलेटरी पॉलिसीज लेके आएँगे बाद में, अभी नहीं बाद में, तो इनके खिलाफ फिर बाद में आएगा एक छोटा नागपुर टीनेंसी एक्ट 1908, इसके अंदर इन दोनों चीजों को ये लोग टैकल करेंगे। कैसे? Recognition given to the joint farming right. पहले से था कि आप कर रहे हो नहीं कर रहे हो आपका कोई फिक्स नहीं, आपको कभी भी निकाल के भगा दें जॉइंट टेन्योर के अंदर। अब ऐसा नहीं था, अगर आप जॉइंट टेन्योर के अंदर भी काम करोगे तो उसके लिए आपको एक बाकायदा लीगल रिकॉग्निशन मिलेगा जो कोर्ट के अंदर फाइल कर सकते हो कि मेरी जमीन है, ऐसा नहीं है कि मैं इसके साथ बस ऐसे बस बेत बगारी का काम कर रहा हूँ। दूसरा, बेत बिगारी के ऊपर इन्होंने बैन कर दिया कि आप किसी को फोर्स लेबर नहीं लगा सकते। तो ये दोनों चीज हुई बहुत लेट हुई 1908 में, जबकि अपराइजिंग कब के देखो अठारह सौ लगभग सौ साल, लगभग सौ साल लग गए, तो लगभग सत्तर सौ, हाँ, नौ, नब्बे साल के आसपास टाइम लग गया। नब्बे साल के बाद उनको समझ में आई कि अभी करना चाहिए। बट ये रिवेल जो था 1820 से 37 में खत्म हो गया। 37 के बाद बहुत टाइम तक ये चीजें कंटिन्यू रही, मतलब ये चीज कंटिन्यू रही। रिवेलियन जो था वो खत्म हो जाएगा बट चीजें खत्म नहीं होगी। फाइनली 1908 के अंदर इसको बैन किया जाएगा। तो खो एंड हो एंड मुंडा अपराइजिंग के बारे में बात खत्म। अब आता नेक्स्ट कोल अपराइजिंग। तो कोल अपराइजिंग जो है, कोल अपराइजिंग के बारे में क्या है कि अगेन ये भी वही सेम जगह है, छोटा नागपुर प्लेटू, ये भी कहां पे था? छोटा नागपुर सिंहभूम। क्यों हुआ? अगेन वही चीज, ब्रिटिशर्स ने सिंहभूम को अपने, मतलब ये भी सेम लोकेशन है। अगर आपको हो मुंडा बोल रहे हो तो साथ में कोल प्लस कोल भी जोड़ दो, तीनों के लोकेशन सेम है, छोटा नागपुर एंड सिंहभूम। यहाँ क्या होगा 1820 37 में देखो, आप इवन आप ड्यूरेशन भी देखोगे तो ड्यूरेशन भी बिल्कुल सेम है, 1820 37 देख लो, 20 टू 37। सो कोल अपराइजिंग में ये लोग जो सिंहभूम है उसको ऑक्यूपाई कर लेंगे और वहां वापस से किसको लेंगे, आउटसाइडर को, और ये ट्राइबल के लैंड को छीन लेंगे, बस खत्म हो गया। यहाँ अपराइजिंग होगी और लगभग 1000 आउटसाइडर को मार देंगे। तो फिर मजबूरी में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को मिलिट्री फोर्सेस भेजनी पड़ेगी और वो बहुत बुरी तरह से इनको कुचल देंगे।
तो यहाँ पे भी क्या है कोल अपराइजिंग के बारे में कि कोल अपराइजिंग कहाँ हुई? छोटा नागपुर प्लेटी में क्यों हुई? क्योंकि सिंह बम को ब्रिटिशर्स ने ऑक्यूपाई कर लिया और वहाँ पे आउटसाइडर को, दिक्कूस को लेकर आ गए और उनको एक्सप्लेन करने के लिए उन्होंने एक्सपेल्ड करने के लिए, भगाने के लिए ये अपराइजिंग स्टार्ट हुई। डन। सिक्स आते हैं पागलपंथी। अब पागलपंथी ये बंगाल के अंदर है, पहली चीज। पागलपंथी कौन होते हैं? ये सेमी रिलीजियस सेक्ट होते हैं जो नॉर्थ बंगाल के अंदर है। फाउंडर क्या है? करम शाह, जिसका बेटा था टीपू शाह, जिसने शेरपुर को कैप्चर कर लिया और वहाँ पे खुद की रॉयल पावर अज्यूम कर ली। बाद में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने इसको भी सप्रेस कर दिया। तो पागलपंथी के बारे में क्या याद रखना है? पागलपंथी के बारे में इतना सा पॉइंट याद रखना है कि टीपू शाह, इसका फाउंडर कौन था? करम शाह। उसके बेटे टीपू शाह ने शेरपुर को एक्वायर कर लिया और वहाँ पे रॉयल पावर अज्यूम कर लिया, खुद बोल गया कि मैं हूँ यहाँ का किंग। बाद में ब्रिटिशर ने इसको सप्रेस कर दिया। अहोम रिवोल्ट पे आते हैं। ये आसाम में, ए से अहोम, ए से आसाम। कब हुआ? देखिए ये ऐसे हुआ कि जब फर्स्ट एंग्लो बर्मा वॉर हुई तो ब्रिटिशर ने बोला कि चल ठीक है, फर्स्ट एंग्लो बर्मा वॉर के बाद हम यहाँ से चले जाएँगे। Britishers had pledged to withdraw from Assam, but instead they attempted to capture the Ahom territory. But वो गए नहीं, उन्होंने बल्कि अहोम जो इलाका था, अहोम एक ट्राइबल लैंड ही था, उसको कैप्चर करने की कोशिश करी। तो इस चक्कर में वहाँ रिवोल्ट हुआ और इस रिवोल्ट के लीडर थे गोमेधर कोंवर, गोमधर कोंवर। तो आपके लिए सिर्फ और सिर्फ ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि अहोम रिवोल्ट के लीडर कौन थे? गोमधर कंवर। ठीक है, बाद में इनको लगा ब्रिटिश को कि ये काम चलेगा नहीं, तो इन्होंने फिर एक कॉन्सुलेटरी पॉलिसी इस्तेमाल करी और जो अपर असम है वो दे दिया महाराजा पुरंदर सिंह नरेंद्र को। बस, जो अहोम का ही एक रीजन था। तो आप हम अपर असम दे दिया, रिवोल्ट खत्म, बात खत्म। क्वेश्चन वाइज आते हैं कि क्या चीज हमको याद रखनी है। तो हमको सिर्फ एक ये नाम गोमदर कंवर, जो इस अहोम रिवोल्ट के लीडर थे, और बाद में कॉन्सुलेटरी पॉलिसीज में इन्होंने क्या करा, अपर असम किसको दिया, ये नाम भी इंपॉर्टेंट है। दो पॉइंट इंपॉर्टेंट, एक, दो और तीसरा ये रहा Assam. Next Khasi revolt, Khasi hill. Khasi hill कौन सी है? ये जैंतिया और गारो हिल्स के बीच के अंदर आती है। गूगल मैप पे आप इसका लोकेशन चेक कर सकते हैं, यही नॉर्थ ईस्ट के अंदर है बेसिकली। ठीक है, तो जैंतिया एंड गारो हिल्स के अंदर खासी हिल्स आती है। यहाँ पे भी क्या प्रॉब्लम आई कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने प्लान करा एक मिलिट्री रोड बनाने का जो लिंक करेगा ब्रह्मपुत्रा वैली को सिलहट से। ठीक है, <coughs> ये प्रॉब्लम होगा। इससे क्या होगा, वहाँ पे जो खासी किंग था उस समय का, तीरथ सिंह, ये अटैक कर देगा ब्रिटिशर्स के ऊपर और रिवोल्ट स्टार्ट हो जाएगा और इसको भी ये लोग सप्रेस कर देंगे मिलिट्री फोर्स की मदद से। क्वेश्चन क्या पढ़ना है, तो खासी हिल के बारे में हमको इतना सा पढ़ना है कि रिवोल्ट करने का बंदे का नाम तीरथ सिंह, दैट्स इट. आप चाहो तो ये भी आसान हो कि जो रोड बननी थी वो किसको लिंक कर रहा था, ब्रह्मपुत्र वैली को सीलेट के साथ। तो दो पॉइंट मान लेते हैं, एक पॉइंट ये रहा और एक पॉइंट ये रहा, बस दो पॉइंट खत्म। ज्यादा पॉइंट नहीं है, नाम बड़े बड़े हैं जरूर है, बट मैं पॉइंट बहुत छोटे छोटे से प्रीलिम्स के हिसाब से अगर मैं बात करूँ। फिर आता है फेराजी रिवोल्ट। फेराजी रिवोल्ट के फाउंडर कौन थे? ये फेराजी रिवोल्ट का याद करो, कल की क्लास के अंदर जब मैंने इस्लाम के बारे में बात करी थी तो इस्लाम के अंदर मैंने आपको वहाँ पे कुछ रिवोल्ट बताए थे, कुछ मूवमेंट बताई थी, उसमें एक मूवमेंट ये थी फेराजी रिवोल्ट। जब मैंने आपको बोला था कि मैं डिटेल में डिस्कशन करूँगा मॉडर्न के अंदर, तो वो डिटेल यहाँ पर है। तो फेराजी के फाउंडर कौन थे? हाजी शरीयतुल्लाह। ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, हाजी शरीयतुल्लाह। जो ओरिजिनली स्टार्ट हुआ पीजन मूवमेंट। पीजन मूवमेंट मतलब वही किसानों का। अब किसान क्यों मूवमेंट करेंगे? वही इकोनॉमिक पॉलिसीज के खिलाफ, लैंडलॉर्ड्स के खिलाफ, ब्रिटिशर्स के खिलाफ।
तो इनिशियली स्टार्ट हुआ पीजेंट मूवमेंट से, लेकिन बाद में इस हाजी जी के बेटे थे जिनका नाम था दादू मियाँ, हाजी के सन थे दादू मियाँ, ये भाई साहब इसको रिलीजियस सेक्ट में कन्वर्ट कर देते हैं, मतलब एक पूरा रिलीजियस मूवमेंट में ट्रांसफॉर्म कर देते हैं। रिलीजियस मूवमेंट मतलब क्या है? इस्लामिक मूवमेंट। और बोलते हैं कि हमारे जो भी मुसलमान लोग हैं वो आइए और दोबारा से जो इनिशियल जो इस्लाम की जो कुरान की जो थिंकिंग फॉलो फिलोसफी है उसको फॉलो करो, जिस तरह से जो प्योर फॉर्म थी इस्लाम की वहाँ ले जाने की। तो एक पीजेंट मूवमेंट की तरह स्टार्ट होता है, बाद में कन्वर्ट हो जाता है रिलीजियस मूवमेंट में, इस्लामिक मूवमेंट में, ठीक है। तो एडवोकेटिंग, एडवोकेटिंग सोशल पॉलिटिकल चेंजेस, और इसको बाद में ये जो दादू मियाँ है इनकी जो आइडियोलॉजी थी वो थी इगैलिटेरियन आइडियोलॉजी। तो यहाँ कितने पॉइंट इंपॉर्टेंट है, एक तो हाजी शरीयतुल्लाह, एक दादू मियाँ जिसने कन्वर्ट किया पीजेंट मूवमेंट को रिलीजियस मूवमेंट में, और बाद में एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे है कि ये जो दादू मियाँ इसकी आइडियोलॉजी कौन सी थी, इगैलिटेरियन। इगैलिटेरियन क्या होता है, इसका मतलब है all men are equal and all land belong to God and no one has the right to levy tax on. सारा लैंड तो भगवान का है, ईश्वर का, खुदा का है, तो आप इसको कैसे टैक्स लगा रहे हो हमें पर। तो ये डायरेक्टली उन्होंने टैक्स का अपोज करा और ये इसका रीजन रहा कि रिवोल्ट जो है बाद में बढ़ रहा और बाद में, बाद में जाके ये मिक्स हो गया वहाबी के साथ, वहाबी रिवोल्ट के साथ मिक्स हो गया। लिखा भी मैंने, most of the Faraizi later join the rank of the Wahhabis, बाद में मिक्स हो गया। नेक्स्ट था कोंड अपराइजिंग। कोंड अपराइजिंग उड़ीसा में हुआ। रीजन क्या थे? रीजन थे कि एक मरिया एजेंसी थी। मरिया एजेंसी मतलब ये लोग इंसानों को मार देते थे, ह्यूमन का सेक्रीफाइस करते थे देवी देवता को खुश करने के लिए। ब्रिटिशर्स ने इसको बंद कर दिया, एक अच्छा काम किया ब्रिटिशर्स ने, लेकिन वो इनके लिए इनको लगा कि नहीं ये तो हमारे जैसे अभी अब मैं बात करूँ एक तीन तलाक के ऊपर जैसे बिल लेकर आए थे, अ, मोदी गवर्नमेंट, ये जिसको मतलब बीजेपी गवर्नमेंट, मोदी गवर्नमेंट का नाम हो गया, बल्कि बेसिकली बीजेपी गवर्नमेंट, तो उसको काफी लोगों ने अपोज करा। काफी हद तक ठीक भी है वो, अगर आप अगर इस्लाम की तरफ से बात करो तो काफी मतलब जिस तरह ये हो रहा है इंडिया के अंदर भी कहीं पे भी जिसके मन में आया मुँह फाड़ के बोलते तलाक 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 खत्म करने हो गई तलाक, तो काफी हद तक ठीक है, एक अच्छी पॉलिसी है। लेकिन उसका अपोज क्यों हुआ? क्योंकि अपोज करने के पीछे रीजन ये नहीं था कि तीन तलाक एक अच्छी रीजन ये था कि ये इंटरफेयर कर रहे हैं इस्लामिक कल्चर के अंदर, ठीक है। क्योंकि अभी मान के चलो ये तीन तलाक को बैन करें, बाद में किसी और चीज को बैन करेंगे और इस तरह पूरा इंटरफेयर कर देंगे, तो रीजन वो था। तो सेम चीज यहाँ पे हुई कि जब ये मरी एजेंसी जो ह्यूमन सेक्रीफाइस उन्होंने बंद करा तो इन्होंने भी रिवॉर्ड कर दिया। इनको लगा बाद में ये और ज्यादा इंटरफेयर करेंगे हमारे इंटरनल मैटर्स के अंदर, साथ में न्यू टैक्स लगा दिया, जमींदार का जो इन्फ्लुएंस है वो बढ़ गया। तो ये कुछ रीजन रहे कोंड अपराइजिंग का। अब कोंड अपराइजिंग में प्लीज याद रखिएगा ये मारी एजेंसी कोंड के अंदर ही अभी तक कहीं भी ऐसा पॉइंट नहीं आया कि जिसके पीछे ये रीजन रहा हो। तो कोंड खून से याद कर लो, कोंड में खून, खून किसका मतलब इंसानों का, मरिया कहाँ निकालेंगे खून, उड़ीसा के अंदर, ठीक है। उड़ीसा के अंदर ही बहुत ज्यादा बैकवर्ड क्लास लोग थे उस समय के टाइम पे, ट्राइबल जो है, ट्राइबल बहुत ज्यादा उड़ीसा में अभी भी है, तो आप ये समझ सकते हो वहीं पे। कोंड क्या है, Kond living in the hilly tract of the Tamil Nadu से वेस्ट बंगाल के बीच में जो इलाका है, वहाँ जो पहाड़ों के ऊपर जो होते हैं वहाँ ये लोग रहते थे। इनका रिबिलियन किसने लैंड किया, चक्रा बिसोई ने, जिसको आज तक कभी अरेस्ट नहीं किया गया, नेवर अरेस्टेड, ठीक है। अपराइजिंग कवर्ड रीजन, ये मैंने बताया कालाहंडी, पटना, खुमसार और चाइना की मड्डी, ये पूरा रीजन था जो कवर था। अब आते हैं मुद्दे पे, क्या याद रखना है, मरी एजेंसी, कोंड, उड़ीसा, दो पॉइंट यहाँ हो गए। तीसरा लीडर का नाम चक्रा बिसोई, कौन सा रीजन कवर था, रीजन था ये, काल, ये याद रखना है, ये भूलना नहीं है। कालाहांडी, पटना, गुमसर, पटाना है ना, और, और चाइना की मिडी, और चाहो तो आप ये भी आता तमिलनाडु टू बंगाल। तो तीन चार पॉइंट यहाँ इंपॉर्टेंट हो गए। I N x Savera rebellion पे बात करते हैं, ये भी उड़ीसा में, उड़ीसा में, उड़ीसा में सवेरा ट्राइब्समैन कहाँ पे बिलोंग करते थे? पार्लिया खेमेडी, पार्लिया खमेडी, ठीक है। तो ये जगह याद रखिए, पार्लिया खमेडी, लोकेशन वाइज आ गया। पार्लिया जैसे ऊपर बात करें, ऊपर थे ना, जैसे काला हेडी, पटना, गुमसर, चाइना की खमेडी, वैसे यहाँ पे सवेरा के लिए ये लोकेशन इंपॉर्टेंट है, पार्लिया खेडी। लीडर का नाम तो हमेशा से इंपॉर्टेंट रहता ही है, राधा कृष्ण दंदा सेना। ईस्ट इंडिया कंपनी ने लिंक दिखा कि चक्रा विसोई और इन दोनों के बीच में, चक्रा विसोई कौन सा, ये वाला, क्योंकि दोनों उड़ीसा के अंदर है, तो ईस्ट इंडिया कंपनी को लिंक दिखा एंड फाइनली उसने इसके जो लीडर थे, क्योंकि ये तो पकड़ में आया नहीं चक्रा विसोई, ये पकड़ में आ गया दंदा सेना, और इसको हैंग कर दिया। इसको हैंग करते ही जो रिबेलियन था वो खत्म हो गया। ये वाला रिबेलियन तो खत्म हो गया, ये वाला खत्म नहीं हुआ, क्योंकि चक्रा विसोई तो कभी पकड़ में आया ही नहीं, तो कौन रिबेलियन चलता ही रहा। एंड होगा, ऐसी बातें, कौन रिबेलियन खत्म होगा, लेकिन काफी टाइम तक रहा। कब हुआ? 1856, मतलब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले ही खत्म हुआ। दे आफ्टर सेंथल रिबेलियन आता है। मैंने बोला ना एकमात्र रिबेलियन ऐसा है जिसने काफी हद तक ईस्ट इंडिया कंपनी को एक बार के लिए पीछे छोड़ दिया, वो था ये सेंथल रिबेलियन। तो सेंथल रिबेलियन की जगह क्या है? राजमहल हिल्स में है। मोस्ट मैसिव था, जितने भी अभी तक रिबेल मैसिव इसलिए था, काफी हद तक इसने ईस्ट इंडिया कंपनी को पीछे भेज दिया एक टाइम के लिए। तो ट्राइब जो थे इनहेबिटेटेड थे दमन इखो। दमन इखो एक्चुअली एक रीजन है भागलपुर और राजमहल के, राजमहल तो जगह है, भागलपुर के बीच में एक जगह दमन इखो, तो वहाँ ये लोग रहते थे ट्राइबल्स। यहाँ इन्होंने परमानेंट सेटलमेंट इंट्रोड्यूस करा, उसकी वजह से क्या होगा, जो इनका लैंड है वो जमींदार ले गए, जमींदारों ने रेंट बहुत ज्यादा बढ़ा दिया, मनी लेंडर्स आ गए, उन्होंने अपना डेप्ट ट्रैप, वही कर्जा लो हमसे और हमारे कर्जेदार बन जाओ जिंदगी भर। तो ये हो गया। अब इससे क्या होगा, जो आउटसाइडर का जो इन्फ्लक्स है वो फाइनली इनको परेशान करेगा और ये फिर रिवॉल्ट कर देंगे। तो जो पहला रिबेलियन होगा वो वीर सिंह लक्ष्मीपुर वाले लीडर रहेंगे। सेकंड रिबेलियन जो होगा, दो बार रिबेलियन होगा, उसके लीडर रहेंगे इस समय दो भाई है, सिद्धू और कानू। और ये दोनों बाद में क्या करेंगे, जो भागलपुर और राजमहल, ये वाला इलाका दमन खाओ, जो रीजन भागलपुर और राजमहल के बीच में ना, तो यहाँ से मान चलो, अब देखो दमन खाओ तो क्या है, ट्राइबल रहते हैं। अब ईस्ट इंडिया कंपनी कहाँ हो गया, तो भागलपुर मौजूद हो गया, राजमहल मौजूद हो गया, दोनों के बीच में लिंक कैसे पता चलेगा? दोनों के बीच में लिंक होगा, कोई ना कोई टेलीग्राफ है, पोस्ट लाइन होगी। तो ये जो बंदे आएँगे कौन से, सिंधु एंड कानू, ये यहाँ पोस्टल रेलवे कम्युनिकेशन को पूरी तरह से बंद कर देते हैं, ताकि इनके बीच में कम्युनिकेशन हो ना पाए और काफी हद तक सक्सेसफुल रहते कुछ टाइम तक। यही रीजन था कि ये जो सेकंड रिबेलियन था ये लगभग दो साल चल गया। बाद में हालाँकि ईस्ट इंडिया कंपनी पूरी तरह सप्रेस कर देगी इसको। तो सप्रेशन कैसे होगा, मैसिव मिलिट्री ऑपरेशन होगा 1856 के अंदर। 1856 समझ रहे हो, एक साल पहले 1857, तो चीजें होने वाली हैं, एक साल और बाकी बस। आफ्टरवर्ड पैसिफिक पॉलिसी स्टार्ट करेंगे, मतलब एक बार तो बुरी तरह से इसको हटा देंगे, कुचल देंगे, बाद में पैसिफिक पॉलिसी लाएँगे, उसमें क्या करेंगे, एक डिस्ट्रिक्ट बना देंगे सेंथल परगना नाम के, created district of Santhal Parganas. तो इनके लिए एक अलग डिस्ट्रिक्ट बना देंगे सेंथल परगना, दिखाने के लिए भाई तुम लोग अलग हो, तुम्हारे लिए अलग से ट्रीटमेंट करेंगे, तुम्हारे लिए इकोनॉमिक पॉलिसी व्हाटएवर जो भी होगी वो डिफरेंट होगी बाकी जगह से, तो डिस्ट्रिक्ट तैयार कर दी ऐसे, ठीक है। तो अब यहाँ पॉइंट वाइज आता है कि कितने पॉइंट आपको याद रखना है। फर्स्ट पॉइंट जो आपको याद रखना है कि ये सेंथल लोग कहाँ रहते थे, दमन एखो, कौन सा रीजन है, भागलपुर और राजमहल के बीच वाला रीजन है, ठीक है। मोस्ट मैसिव थी, काफी हद तक धक्का दे दिया ईस्ट इंडिया कंपनी को उन्होंने।
दूसरा पॉइंट ये है, इन दोनों के लीडर, फर्स्ट रिवेलियन के अंदर वीर सिंह, सेकंड रिवेलियन के अंदर साधु एंड सद्दू एंड कानू, बस फिनिश्ड।
सिद्धू सिद्धू।
अब आते हैं वेस्ट इंडिया के अंदर। ये तो कौन से थे हमारे साउथ इंडिया में, मतलब ईस्ट इंडिया के अंदर, ईस्टर्न इंडिया के अंदर और बंगाल रीजन के अंदर जो भी रिवेलियन थे। अब हम बात करते हैं नॉर्थ इंडिया में। नॉर्थ इंडिया कौन सा? नॉर्थ पहले वेस्ट में बात करते हैं। वेस्ट का मतलब इस साइड में आ गए लोग, राजस्थान और गुजरात महाराष्ट्र साइड में ना, तो देखते हैं। तो वेस्ट इंडिया में पहला है कच्छ रिबेलियन। कच्छ आपको पता चली गया होगा, गुजरात साइड। तो कच्छ में nineteen eighteen ninety East India Company defeated Kutch ruler Rao Bharmal, ये राजस्थान के अंदर भी काफी इंपॉर्टेंट है, in favour of his infant son, मतलब उसके बच्चे के फेवर में इसने राव भारमल को हरा देते हैं कि इसके बच्चे को राजा बनाएँगे। लेकिन while the actual administration went into the hand of, ऐसा करते नहीं है ये लोग, धोखा देते हैं और खुद पूरा एडमिनिस्ट्रेशन अपने हाथ में ले लेते हैं। नाम से लगता है बच्चे के कि इसको बनाएँगे राजा और बन खुद जाते हैं, ठीक है। So news of British reverse in the Burma, Burma में पता चल गया कि वर्मा में किस तरह इन्होंने फर्स्ट एंग्लो वर्मा वॉर जीतने के बाद, क्योंकि इसी ड्यूरेशन में फर्स्ट एंग्लो वर्मा वॉर होगी, याद करो ये ड्यूरेशन 1819 से लेकर 31 के बीच में ही, 1824 से 26 ये ड्यूरेशन थी फर्स्ट एंग्लो वर्मा वॉर की। तो फर्स्ट एंग्लो वर्मा वॉर जीतने के बाद ये क्या बोलते हैं ये लोग कि हम असम से चले जाएँगे, बट असम से जाते नहीं है, असम के अंदर अहोम जो टेरिटरी वो भी एक्वायर करना स्टार्ट कर देते हैं। तो ये बात पता चल जाती है यहाँ पर राजस्थान के अंदर, कच्छ इलाके के अंदर। तो यहाँ के लोग समझ में आता है कि भैया ये तो गड़बड़ है, तो कभी भी ये तो दोबारा हमको भी ये जिस तरह इन्होंने वहाँ के वो काम यहाँ भी कर सकते हैं, कितना मुश्किल है, तो बच्चा है, बच्चे की जगह तो कभी भी ले सकते हैं। तो फिर ये लोग रिबल करते हैं। साथ में लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट तो रहेगा ही, जो इनका सिस्टम चल रहा था वो परमानेंट सेटलमेंट वगैरह। रिबेलियन हो जाएगा, demand restoration of the Bharmal, तो ये डिमांड करता है नहीं बच्चा बच्चा नहीं तुम तो वापस से भारमल को लेकर, हमें वही चाहिए भारमल, तुम नहीं चाहिए हमें। तो ये डिमांड करते हैं। 1831 में दोबारा रिबेलियन होता है, फाइनली कॉन्सुलरी पॉलिसी आती है और रिबेलियन खत्म हो जाता है। हमें इसमें क्या याद रखना है, ये नाम राव भारमल, बस और कुछ नहीं, ठीक है। कच्छ रिबेलियन राव भारमल याद रखो ये नाम, बाकी आपको कुछ भी याद रखने की जरूरत नहीं है, है ही नहीं कुछ याद करने जैसा। मतलब भील अपराइजिंग, खंडेश, ये भी वेस्ट के अंदर है, हमारे ये जो गुजराती इलाका जो है, तो भील इसी इलाके में रहते हैं, भील राजस्थान गुजरात इलाके में ही है, खंडेश। अब इनके बारे में बात करते हैं, खंडेश आपको दिखा दो, चलो छोड़ो गूगल देख लेना आप। ये वेस्टर्न घाट जो है वही आ, अपना जो महाराष्ट्र गोवा साइड में पूरा जो इलाका है, गुजरात साइड तक पूरा, तो ये लोग वहाँ रहते थे, भील जो मोस्टली वहीं रहते थे। इनका लीडर क्या, सेवाराम। हमें क्या याद रखना, सिर्फ लीडर का नाम सेवाराम। भील अपराइजिंग में लीडर का नाम क्या था, सेवाराम, बस कुछ नहीं। कहाँ रहते थे, खंडेश, खंडेश कहाँ, वेस्टर्न घाट्स में, बस फिनिश। एक पॉइंट याद रख लो, सेवाराम भील के अंदर फिर सेवाराम। कोली आता, कोली, कोली रिजाइजिंग ये कहाँ पर है, ये भील के पास में ही रहते थे ये लोग। तो इनका भी इक्वल रिसेंट था imposition British rule, British rule के खिलाफ ये भी थे, खत्म, यहाँ भी कुछ नहीं। तो कोली के अंदर क्या याद रखना है, इतना कि गुजरात में लोकेशन वाइज देखो आप ज्यादा पॉइंट नहीं है, मैं आपको सच्ची बताऊं इनमें बहुत ज्यादा, इवन प्रीलिम्स के क्वेश्चन में देखोगे तो आप समझ जाओगे बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते नहीं इससे, कुछ ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन होते हैं बस। कौन सी अपराइजिंग, लोकेशन क्या थी, लीडर कौन था।
रीजन क्या थे? सर रीजन अगर आ गया किसी में तो रीजन तो आप बता नहीं थे। हाँ रीजन आ गया तो अटक जाएँगे। अगर रीजन आ गया सबका तो अटक जाएँगे। ऐसा जूता मारूँगा किसी ने अगर रीजन बोला ना तो मर जाओगे मेरे हाथों से। अगर किसी ने बोला कि रीजन आ गया, ये क्या है? क्या बोला मैंने स्टार्टिंग में? यही तो है सबका रीजन सारी अपराइजिंग के पीछे रीजन ये रहे। तो रीजन में घबराना नहीं भाई, सारे रीजन सेम है। सब में ऑलमोस्ट सेम रहने वाला है। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। अब आता है रमोसी। रमोसी इंपॉर्टेंट है। रमोसी प्रीलिम्स के बाद से आपसे इंपॉर्टेंट है तो इसको मैं स्टार बनाता हूँ। बाकी में तो कुछ ज़्यादा था नहीं। तो वेस्ट के अंदर पहली कौन सी पढ़ी हमने? कच्छ। कच्छ में भी क्या पढ़ा हमने? राव भारमल, एक नाम इंपॉर्टेंट बस खत्म कहानी। फिर भील में आए, भील में क्या पढ़ा हमने? कि भील में सेवाराम उसका लीडर था, वेस्टर्न घाट में लोग रहते थे। कोहली में आए तो कोहली में क्या पढ़ा? गुजरात में भील के आसपास ही क्लोज रहते थे बस। तो यह अगर हम दो दो तो छोटे छोटे पढ़ना है, ये बड़ा है रमोसी। तो रमोसी ये भी वेस्टर्न घाट में रहते हैं, ये वही वेस्टर्न घाट जहाँ भील रहते थे। तो रमोसी कहाँ रहते थे? Hilly tribes of the Western Ghat. Lower rank है मराठा आर्मी के अंदर जो छोटी रैंक रहते थे, लोअर समझ लो कि जो सिपाही में भी सिपाही के अंदर बहुत सारे रैंक होते थे, हवलदार वगैरह, तो उसमें भी जो लोअर रैंक होते थे वो होते थे रमोसी। अब इनका रिवोल्ट दो बार होता है, तीन बार, 1822 के अंदर, 1825, 26 के अंदर, 1829 के अंदर। हमें क्या याद रखना, सबके अंदर अंदर लीडर का नाम। तो पहले में लीडर कौन है? चतुर सिंह। दूसरे का लीडर कौन है? उर्नाजी। तीसरा क्यों हुआ? क्योंकि राजा प्रताप सिंह जो सतारा का उसको डिपोज कर दिया तो इन्होंने क्या रिवोल्ट करता, तो तीसरे में हो जाएगा राजा प्रताप सिंह। तो तीनों के अंदर लीडर, फ़र्स्ट में चतुर सिंह, दूसरे में उर्नाजी, तीसरे में राजा प्रताप सिंह। अच्छा, और बात बात कर लें फ़र्स्ट रिवोल्ट के अंदर कि plunder of the region around Satara, इन्होंने लूटना स्टार्ट कर दिया रिवोल्ट के अंदर इन्होंने सतारा के आसपास का, हाई लैंड रेवेन्यू और हार्श मेथड ऑफ़ कलेक्शन, वही सब रीजन तो सेम है, रीजन में तो आपको फंसना ही नहीं है। आउटसाइडर के खिलाफ थे, वही सेम बात, आउटसाइडर जो भी आ रहे हैं। दूसरे का रीजन क्या होगा रिवोल्ट का? Active famine and scarcity in the Pune, Urnaji leader थे। अरे भाई आपको रीजन तो पढ़ना ही नहीं, रीजन मैं लिख ज़रूर रहा हूँ पर उन पर इतना ज्यादा ध्यान नहीं देना, रीजन और सब में ऑलमोस्ट सेम ही आने वाले है, स्पेशल कुछ खास नहीं है। लीडर्स के नाम इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट में चतुर सिंह, सेकंड में उर्नाजी, थर्ड के अंदर राजा प्रताप सिंह। खत्म, रामोशी फिनिश्ड। अब आता है महाराष्ट्र में, इनके अलावा ये सब जो थे इनके अलावा महाराष्ट्र में कुछ रीजन कुछ और हो, जैसे Bhil uprising, Bhil uprising Western Ghat Maharashtra के अंदर ही पार्ट है। किट्टूर अपराइजिंग हुआ था 1824 में, इसके लीडर थे चिन्नावा, ये अलग से सिर्फ नाम इंपॉर्टेंट, अपराइजिंग का नाम, उसका लीडर चिन्नावा। एक सतारा अपराइजिंग भी हुआ 1841 के अंदर, कोल्हापुर एंड सावंतवाड़ी रिवोल्ट भी हुआ जिसको लीड किया फोंड सावंत ने, तो इसको ध्यान रख लेना, ये इंपॉर्टेंट ये वाला, ये प्लीज इंपॉर्टेंट, ये ध्यान रख लेना ये वाला, कोल्हापुर एंड सावंतवाड़ी, इसका जो लीडर का नाम है फोंड सावंत। यहाँ पे एक गडकरी करके एक मिलिट्री क्लास थी जो एक्चुअल में उस समय जो मराठा के जो फोर्ट थी उनको प्रोटेक्ट करते थे। ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या करा, इनको हटा दिया, गडकरीज को हटा दिया और गडकरीज को पूरी तरह खत्म कर दिया। तो बाद में क्या करेंगे, ये गडकरी अनएम्प्लॉय हो जाएँगे, तो ये भी एक रिवोल्ट कर देंगे जिसको हम गडकरी रिवोल्ट। तो गडकरी रिवोल्ट के बारे में क्या क्वेश्चन आ सकता है कि गडकरी रिवोल्ट क्यों हुआ, थोड़ा अलग है। तो आप क्या बोलोगे सर, गडकरी रिवोल्ट इसलिए हुआ क्योंकि जो गडकरी मिलिट्री क्लास होते थे, हेरिडिटरी मतलब जो वंश वंश पुराने टाइम से बाप दादा रक्षा करते हुए किलों की, मराठा किलों की, इनको ईस्ट इंडिया कंपनी हटा देती है, डिसबैंड कर देती है, तो ये रिवोल्ट कर जाते हैं। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना। बाकी दो तीन रिवोल्ट और थे, भील अपराइजिंग, किट्टूर अपराइजिंग जिसके नेता का नाम चिन्नावा, कोलपुर एंड सावंतवाड़ी रिवोल्ट जिसके नेता का नाम फोंड सावंत।
चलिए आगे। अब आता है सूरत साल्ट एजिटेशन। अब इसमें क्या है कि सूरत के अंदर होता है गुजरात के बॉर्डर के ऊपर नमक बहुत बनता था, इसलिए महात्मा गांधी के टाइम में भी आप देखोगे कि साल्ट एजिटेशन के ऊपर उनका भी रोल रहा है। तो सूरत साल्ट एजिटेशन क्या होगा कि 1840, 1844 में ईस्ट इंडिया कंपनी जो है साल्ट ड्यूटी बढ़ा देती है कि 50 पैसे से 1 रुपया। अब भाई 1 रुपया उस समय बहुत बड़ा अमाउंट था, अगर आपको साल्ट के ऊपर इतनी ड्यूटी देनी पड़ रही है तो इससे क्या होगा, रिवॉल्ट हो जाएगा। भाई आम इंसान तो खरीद नहीं पाएगा ना इतना महँगा सामान नमक, तो गवर्नमेंट को मजबूरी में साल्ट ड्यूटी को वापस लेना पड़ता है। ये तो 1844 में। दोबारा से 1848 में वापस रिवॉल्ट होता है कैसे, government decision to introduce Bengal standard of weight and measure. तो इससे वापस में दोबारा रिवोल्ट होता है, रेबेलियन होता है, तो इसको वापस से मतलब बंगाल का जो वेट और मेजर करने का जो तरीका था वही सिस्टम ये यहाँ लगाना चाह रहे हैं। बट इन लोगों का अलग सिस्टम चलता है, इन लोगों का किसी भी चीज को वेट और मेजर करने का तरीका अलग है, उसके साथ पैसे अलग लेते हैं। अब सोचो ये अपना वेट और मेजरमेंट लेके आएँगे, मान चलो मैं 1 किलो का बाट लेके आ रहा हूँ और 1 किलो का आप रेट डिसाइड करूँ इतनी है, तो उन लोगों के हिसाब से तो अलग है ना भाई, आप वहाँ पे 1 किलो चल ही नहीं रहा है, मान चलो 10 किलो के बाट का बात करता हूँ उसके हिसाब से पैसा देते हैं। अब आप एक एक किलो में डिवाइड करोगे उसके हिसाब से, तो ये एक तरीके एक चाल थी ज्यादा पैसा लूटने की, जो इन लोगों को समझ में आ गई, रिवोल्ट हुआ और वापस इनको ये चीज लेनी पड़ गई। तो दोनों ही चीज वापस करनी पड़ गई यहाँ पे सूरत साल्ट एजिटेशन में। 50 पैसे को 1 रुपया करा, ये भी वापस करना पड़ गया। जो इन्होंने बंगाल के standard of weight and measurement start किया वो भी इनको वापस करना पड़ गया। ठीक है, आगे बात करते हैं। अब आता है वगैरह राइजिंग। अब देखो कितनी, देखो आपको लग रहा होगा ना कि सर इतनी सारी कैसे याद करेंगे, जबकि आप सोचो इतनी सारी है ही नहीं, ये मामूली सी अपराइजिंग है, छोटी सी अपराइजिंग है बस, उनमें भी एक एक दो दो नाम इंपॉर्टेंट है। तो वगैरह, वगैरह कहाँ पर आएगा, इसका चीफ कौन है, ओख, ओखा मंडल। जगह कहाँ पर है, revolt against the Gaekwad of the Baroda, Baroda के अंदर होगा, ठीक है। इसको जो कौन से गायकवाड़, वो गायकवाड़ वही याद करो मराठा टाइम वाले, और उनको कौन सपोर्ट करा, ब्रिटिश कंपनी। बाद में ये भी खत्म हो जाएगा। तो खत्म इसमें क्या चीज याद रखनी है कि एक तो ये वगैरह प्राइसिंग कहाँ होगी, बड़ौदा में, जो भी बड़ौदा के गायकवाड़ के खिलाफ। लीडर कौन होगा, ओखा मंडल। खत्म। ये लीजिए वेस्टर्न के खत्म। कितने कितने छोटे छोटे एक एक दो दो पॉइंट मिले हमको बस। और किसी को ऐसा लग रहा होगा इससे, इससे ज्यादा पॉइंट है तो मैं आपको CHALLENGE करता हूँ, आप जाके कोई भी किताब पढ़ लो हिस्ट्री, कोई भी किताब जो आपने पढ़ रखी है, जितनी किताब मैंने पढ़ी आप पढ़ डालोगे, एक में भी आपको इससे ज्यादा पॉइंट मिला तो बता दिएगा मेरे को, इससे ज्यादा है ही नहीं। अच्छा वो सब छोड़ो, आप प्रीवियस ईयर को उठा के देख लो क्वेश्चन UPSC के प्रीलिम्स प्लस मेंस के, अगर आपको इससे ज्यादा पॉइंट कहीं मिल जाए तो बता देना मेरे को। इससे ज्यादा पॉइंट हमारे जो काम आ सकते हैं। अब तुम जबरदस्ती जाओगे कि ओखा मंडल की तीन तीन गर्लफ्रेंड थी, ठीक है, उसमें भी आप घुस जाओगे, <laughs> ये किया उसने वो किया, उसका साला ये, उसका जीजा ये, तो <laughs> हमारे किसी काम का नहीं है वो। तुम कितना ही बकवास कर लो, वो किसी सेंसलेस है। पता चला वगैरह प्राइसिंग के ऊपर बुक लेके आ गए कि सर किताब लिखी गई है ओखा मंडल के ऊपर, नहीं, वो लॉजिकल नहीं है ना। हम UPSC एग्जाम करने को पीएचडी नहीं करना हिस्ट्री के अंदर, तो जितना एग्जाम के हिसाब से जरूरी उतनी पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ। Next, revolt in the southern India, कि साउथ इंडिया के अंदर कौन कौन से रिवोल्ट होते हैं वो देखते हैं। वेस्ट पढ़ लिया, ईस्ट पढ़ लिया, साउथ पाते हैं। तो साउथ के अंदर है राजा ऑफ द विजयनगर। तो विजयनगर के राजा रिवोल्ट करेगा 1794 में। क्यों करेगा? क्योंकि 1765 में ईस्ट इंडिया कंपनी नॉर्थन सरकार को, सरकार को एक्वायर कर लेगी। पढ़ा हुआ है हमने, पढ़ा हुआ है, जल्दी बताओ याद आया? नॉर्थन सरकार को एक्वायर करना ईस्ट इंडिया कंपनी। भाई इतने जब मैंने बोला होगा तो पूरी चीजें रिकॉल थोड़ी होगी, पुरानी जो आपको पढ़ाई थी पूरी।
हाँ शाबाश, कम से याद तो आ रहा है, इसका मतलब रिवाइज कर रिवाइज करते रहोगे तो याद आएगा, रिवाइज नहीं करोगे सारा ऐसा हो जाएगा धुंधला धुंधला, कुछ लगेगा नहीं कुछ पढ़ा था। चलो ठीक है, ये तो कर दिया कुछ, चलो कोई बात नहीं, ठीक है डन। विजयनगर के अंदर जो चीज आती थी वो तुम लेके चले गए, ठीक है कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अब आप क्या कर रहे हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी बोलती है इसको राजा विजयनगर के भाई साहब एक काम कर, तू मुझे 3 लाख रुपए दे हर साल के और अपनी जो आर्मी है उसको डिस्पेंड कर दे। मतलब अब आर्मी रखने का हक भी नहीं है इसके पास, ये बोलेगा दिमाग खराब कर रखा है, ये रिवोल्ट कर देगा, ठीक रिवोल्ट हो जाएगा। रिवोल्ट में हालांकि कुछ सक्सेसफुल इसको मिलेगी नहीं क्योंकि ये मारा जाएगा लड़ाई के अंदर, लेकिन बाद में ईस्ट इंडिया कंपनी को समझ में आएगी कि ये गलत किया उन्होंने और मजबूरी में वो कॉन्सुलेटरी पॉलिसी लेके आएंगे और इसके बेटे को दोबारा से राजा बना देंगे। ओके, तो ये था राजा ऑफ विजयनगर का रिवोल्ट जो कहाँ हुआ था, विजयनगर के अंदर ही। आइए next, revolt of Diwan Velu Thampi. अभी कहाँ के दीवान थे, त्रावणकोर के। क्यों उन्होंने रिवोल्ट करा, क्योंकि 1805 के अंदर सब्सिडी अलायंस सिस्टम लेके आया कौन, वेलेस्ली वाला। वेलेस्ली वाला उससे क्या करा, इम्पोज्ड ऑन ट्रावनकोर, ये जबरदस्ती ट्रावनकोर पे इंपोज कर दिया। ट्रावनकोर नहीं चाहते हुए ट्रावनकोर को ले ये, अ, सब्सिडी अलायंस सिस्टम साइन करना पड़ा। तो बस यहाँ का जो दीवान था वो गुस्से में आके करता कि ऐसे तो मेरा तो पूरी पावर ही चली जाएगी, तो ये क्या करेगा, ये रिवोल्ट कर देगा। और he was supported by the Nair battalion. उस समय की एक नायर बटालियन साउथ इंडिया के अंदर नायर बटालियन थी, तो वो इसको सपोर्ट करता है। खत्म रिवोल्ट, हालांकि सप्रेस हो जाएगी बहुत आसानी के साथ। क्या याद रखना है, त्रावणकोर फर्स्ट, दूसरा नायर बटालियन ने सपोर्ट करा, 2 पॉइंट। आइए नेक्स्ट, ये इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मपीला और मोपला। ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी तक एक भी रिवोल्ट ऐसा नहीं पड़ा हमने जहां पर कोई कम्युनल कैरेक्टर देखने को मिला हो, हिंदू मुस्लिम के अंदर पंगा देखने यहां मिलेगा मोपला के अंदर। तो बात करते हैं मोपला कौन थे। ये मोपला दो तरह के लोग, मतलब दो तरह से समझ सकते हैं मोपला को। हालांकि तो मुस्लिम कल्टीवेटर से मुस्लिम किसान ही थे जो साउथ मालाबार में रहते थे। मालाबार वही मैसूर अली के, मैसूर हैदर अली के जो अंडर में था, टीपू सुल्तान, सॉरी टीपू, मैसूर बोल रहा हूँ, हैदर अली और टीपू सुल्तान के अंदर में जो मालाबार वही केनरा मालाबार, ठीक है वही। तो ये मुस्लिम थे, मुस्लिम मोपला का नाम मुस्लिम ही थे, लेकिन मुस्लिम बने कैसे, तो दो तरह से बने। पहला तो जो लोअर कास्ट हिंदू होते थे, दलित वगैरह, उनको कन्वर्ट किया गया इस्लाम में, एक तो वो जो कन्वर्टेड लोग थे। दूसरा ये थे कि अरब से अरब लोग आए और यहाँ पे आके नायर और तायर वाइफ बनाई और उनके जो बच्चे पैदा हुए वो हुए मोपला। अब ये समझ सकते हैं जिस तरह मैं सिंबल बनाया, ये मेल के लिए सिंबल है, ये फीमेल के लिए है, और ये मेल और फीमेल का मतलब समझ दोनों है। तो अरब हस्बैंड आए यहाँ पे, नायर और तायर जो नॉन मुस्लिम वुमेन से शादी करी और जो बच्चे पैदा हुए वो हुए मुस्लिम मोपलास, ठीक है। ये है पूरी पिक्चर, नायर तायर हिंदू वुमेन से। सो मोस्टली टुक, अब ये जो बच्चे पैदा हुए मोपला, क्योंकि इन्होंने उस समय का सिस्टम यही था कि जमींदारी हिंदू के पास में, या वो बता चुका मैं पूरा स्टार्टिंग के अंदर, निजाम से लेकर पूरा निजाम ऑफ हैदराबाद से लेकर क्या पिक्चर चल रही है कि उन्होंने पूरी जिम्मेदारी किसको दे दी, चाहे मुर्शिद कुली खान देख लो, कोई भी देख लो, जिम्मेदारी हिंदू लैंडलॉर्ड के पास में थी और मुस्लिम्स को क्या रखा गया उन्होंने, सिर्फ पीजेंट के तौर। तो ये भी पीजेंट ही बनेंगे। तो ये जो मोपला है ये पीजेंट की तरह काम करे, एग्रीकल्चर में काम करे, किसान की तरह। तो इसको जो है जन्मी या जेमिस, मतलब इसका मतलब है बॉन्डेड लेबर। जन्मी का मतलब है जो जन्म से ही लेबर बनकर, काम ही किस्मत यही है कि जो लेबर ही बनेगा।
और जो अपर कास्ट है जमींदार थे, वो कौन थे? नममदारी या नायर, हिंदू लैंडलॉर्ड। ये कौन थे? वही मैंने बता दिया मुर्शिद कुली खान का टाइम से देख लो आप, निजाम, निजाम हैदराबाद के टाइम पे कि जमींदारी इनके पास ही थी। तो ये तो थे हिंदू लैंडलॉर्ड और ये थे जन्मी। अब बताओ जब ईस्ट इंडिया कंपनी अपनी पॉलिसीज अडॉप्ट करेगी, वही जो इकोनॉमिक पॉलिसी थी लैंड रेवेन्यू सेटलमेंट, तो ये जो जन्मी है ये किसके खिलाफ रिवोल्ट करेंगे? ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ नहीं, इनके खिलाफ, क्योंकि इनके लिए तो लैंडलॉर्ड यही, यही तो है जो इनसे पैसा गलत तरीके से इनसे ले रहे हैं पैसा, तो बस यहीं पर पंगा चालू हो जाएगा, ये हो जाएगा हिंदू मुस्लिम के बीच में टेंशन स्टार्ट हो जाएगी। एक तरह से इसको जो मतलब बाकी अपराइजिंग की तरह इसको नहीं देखा जाएगा, इसको हिंदू मुस्लिम अपराइजिंग की तरह देखा जाएगा। तो रीजन बिहाइंड रिवोल्ट क्या था कि मालाबार सीजन ऑफ the Britishers हो गया, तो उससे क्या होगा, नमोदारी जो ब्राह्मण थे ये वापस आ गए। हाँ, एक चीज याद रखिएगा कि जब तक मालाबार टीपू सुल्तान के अंडर में था तब तक यहाँ पे जन्मी और जमीन की जो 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 वेल्थ है वो काफी अच्छी थी, लेकिन बाद में जब मालाबार टीपू सुल्तान से ले लिया गया एटीन सेवेंटी नाइनटी टू के अंदर, third Anglo Mysore Anglo Anglo Mysore war के बाद, आपको पता है थर्ड एंग्लो मैसूर बाद टीपू सुल्तान से उस दोनों बेटों को किडनैप कर लेता और उसको बोला कि भाई पैसे दो, नहीं दे पाया तो मजबूरी में उसको मालाबार ले देने लगे। तो मालाबार छीनने के बाद ये मालाबार में ईस्ट इंडिया कंपनी अपने लॉयल बंदे लेकर आ गए, जो लॉयल बंदे कौन थे? यही नमोमदारी ब्राह्मण और नायर्स, इनको वापस से लेकर आ गए। अब ये आएँगे तो वापस एक्सप्लोइटेशन स्टार्ट होगा, कम्युनल टेंशन बढ़ेगी। दूसरा हाई लैंड रेवेन्यू डिमांड हो गया, insecurity of the land tenure, land lord ex वो मतलब जो भी लैंड लॉर्ड आएँगे तो जबरदस्ती जमीनें खाली करवा लेंगे। तो यहाँ से पंगा स्टार्ट होगा और जो मोपला रिवोल्ट कर देंगे against Britishers and Hindu landlord, ठीक है, ब्रिटिशर्स के खिलाफ होंगे, लेकिन इसको टर्न ओवर कर दिया जाएगा ब्रिटिशर्स से एक रिलीजियस उसके अंदर, मतलब दिखा देंगे कैसे कि ये जो है रिवोल्ट है ये ब्रिटिशर्स के खिलाफ नहीं, ये हिंदुओं के खिलाफ है, मुसलमानों का। इनिशियली नहीं था, इनिशियली तो ब्रिटिशर्स और हिंदू दोनों के खिलाफ था। यही एक रीजन था कि ये जो मोपल रिवोल्ट है ये खिलाफत जो आंदोलन होगा उस समय का, पढ़ेंगे अपन अपने मॉडर्न के अंदर, उसके साथ मर्ज हो जाएगा। लेकिन बाद में खिलाफत आंदोलन में जब जो हमारे मॉडर्न लीडर उनको समझ में आ गया यार ये तो कम्युनल टेंशन लेता जा रहा है, तो मोपला को फिर अलग कर देगा अपन से। मतलब पहले तो खिलाफत आंदोलन में मिक्स हो जाएगा, नेशनल लेवल पे चला जाएगा ये, लेकिन बाद में जब ये कम्युनल टेंशन ले लेगा तो ये पूरी तरह से अलग हो जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं merge with Khilafat movement but separated because of revolt turn into to the communal, ठीक है। फाइनली मतलब ये सर समझ सकते हैं कि स्टार्टिंग में हम यही है कि स्टार्टिंग में स्टार्ट हुआ ब्रिटिश के खिलाफ, बाद में कम्युनल हो गया, खिलाफत आंदोलन के साथ भी मिक्स था स्टार्टिंग, बाद में अलग हो गया। क्या याद रखना है मोपला के बारे में? तो यहाँ से अगर बात करूँ तो मोपला कौन थे ये इंपॉर्टेंट है, जन्मी कौन है और नमोमदारी कौन है ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया हमारे बारे में। एक ये कि मालाबार का सीजेशन हुआ उसके बाद ये नवमदारी ब्राह्मण और नायर्स वापस आए, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। इनिशियली कैसा था और बाद में कैसा हो गया ये भी इंपॉर्टेंट है। एक नोट पॉइंट और है, similar the Polygars of the South India, Polygars के बारे में पहले मैं बात कर चुका हूँ। जो साउथ इंडिया के पॉलीगर्स थे कौन से? दिंदुगल वाले, मालाबार वाले, ये नॉर्थ नॉर्थ आरकोट वाले, ये भी रिवॉल्ट करते हैं 1790 के अंदर और ये कंटिन्यू रहता है 1856 तक। ये सेम रिवॉल्ट होगा इन्हीं के बेसिस पे, ये रीजन सारे ऑलमोस्ट सेम ही रहेंगे, वही लैंडेज जो क्लासेस थे उनके खिलाफ, ये रेवेन्यू के खिलाफ। तो ये भी याद रखना, एक और रिवॉल्ट होगा साउथ इंडिया के अंदर पॉली, इसके बारे में हमने स्पेशल यहाँ पे कोई नाम नहीं लिखा है, बट अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे जैसे ना तीन बनाया तो चौथा ये बना के लिख सकता हूँ। चौथा कि रिवोल्ट ऑफ पॉलीगर्स, south of South India. तो उसमें आप ये रखेंगे साउथ इंडिया में कौन कौन सी लोकेशन थी, दिंदुगल, मालाबार, नॉर्थन को या, याद रख लेना। और ये कब तक कंटिन्यू था, 1856 तक मद्रास प्रेसिडेंसी के अंदर। फिनिश्ड। अगला मैसूर के अंदर, ये पर्टिकुलर मैसूर में आ गया अपन, तो फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर होती है। उसके बाद आपको पता है कि, अ, टीपू सुल्तान को मार दिया जाता है, अ, वेलेस्ली की मदद से, और वो क्या करता है, सब्सिडी अलायंस सिस्टम इंपोज कर देता है किसके ऊपर, वोदिया डायनेस्टी के जो राजा उनके ऊपर। तो वोदिया डायनेस्टी राजा को सब्सिडी अलायंस सिस्टम डाल देगा, सब्सिडी अलायंस सिस्टम आ जाएगा। फिर उसमें क्या होगा, इतनी ज्यादा हाई फाइनेंशियल डिमांड होगी कि ये दे नहीं पाएगा। और उसके बाद मजबूरी में रूरल शिफ्टेड बर्डन, रूरल जो होगा, जो अपना बर्डन होगा जमींदार को देगा कि भाई इतना पैसा मैं कहां से दूं, तो जमींदार को फोर्स करेगा, जमींदार कल्टीवेटर को फोर्स करेगा, और वो जो कल्टीवेटर्स होंगे, जो किसान होंगे, वो रिवोल्ट कर देंगे। ठीक है, कहाँ रिवोल्ट होगा, नागर के अंदर। ये जगह है एक्चुअली मैसूर के अंदर चार डिवीजन बनाए गए थे, उन डिवीजन में से एक डिवीजन था नागर। तो यहाँ नागर एक जगह है जहां ये रिवोल्ट स्टार्ट होगा। लीडर का नाम होगा सरदार मल्ला। तो अगर मैं इसमें बात करूं तो कितने पॉइंट इंपॉर्टेंट, दो, एक तो ये और एक ये कि मैसूर में जो रिवोल्ट था वो रिबेलियन था, वो कहाँ हुआ, नागर के अंदर स्टार्ट हुआ। नागर क्या है, one of the four division of division है मैसूर का, और इसका जो लीडर था सरदार मल्ला। सप्रेशन कैसे हुआ, वो ब्रिटिशर सप्रेस करेंगे बुरी तरह से। अब आता है नॉर्थ इंडिया में, ये तो हमने पढ़ लिया कहाँ पे, और साउथ इंडिया में। अब आता है नॉर्थ में। नॉर्थ में देखो, नॉर्थ में काफी सारे रिवोल्ट है, जैसे बिलासपुर में रिवोल्ट हुआ, रिवोल्ट ऑफ अलीगढ़ में हुआ, ये सब तो है, जबलपुर के अंदर रिवोल्ट है, वेस्टर्न यूपी हरियाणा में, बट नाम नाम काफी है, इसमें कुछ खास है नहीं। ये इंपॉर्टेंट है, कूका और नममदारी रिवोल्ट, ये 1840 में होता है। ये प्री के हिसाब से इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाएगा। कूका नममदारी 1840 के अंदर स्टार्ट होता है, कूका और नममदारी। क्या है इस पॉइंट का देखिएगा। इसको स्टार्ट किसने किया, भगत जवाहरमल ने, जिसको सियान साहब भी बोलते हैं, और बाबा बालक सिंह ने। ये दोनों नाम इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। एरिया क्या था, वेस्टर्न पंजाब। कूका आप कैसे याद रख सकते हो, कूका कूका कूका, तो कुछ ऐसा याद रखते हो, कूका पंजाबी नाम हो गया, या कुछ ही पंजाबी गाने से याद रखते हो, ठीक है। तो कूका पंजाब, वेस्टर्न पंजाब में स्टार्ट हुआ। नाम कौन है जो स्टार्ट किया, भगत जवाहरमल, बाबा बालक सिंह। अब अच्छा, कूका कूका क्यों बोलते थे, कूका बोलने का रीजन ये है, एक सेकंड स्टार्ट होता है, तो इसको कूका क्यों <laughs> बोलते थे, because इसके जो फॉलोअर्स होते थे वो एक, एक साउंड निकालते थे, इसको बोलते हैं श्रिक या कूकन साउंड, शार्प श्रिल साउंड होता है। ऐसा होता है, अब कूके, कूका कैसे बोलते हैं, कूके होता है तो ऐसे तरह के मैं बोल नहीं पाऊंगा, समझिए, कू ऐसे, तो इस तरह का साउंड निकालते थे। कब निकालते थे, जब वो एक्सटेसी, एक्सटेसी मतलब होता है कि जब वो आनंद ले रहे हो लाइफ का, ठीक है, लाइफ परमानंद बोलते हैं, हिंदी मतलब होता है परमानंद का मतलब यही है कि जब आप किसी ध्यान मुद्रा में हो या कोई ऐसी चीज जो आप, अ, रिलीजियस से जुड़ी हुई कर रहे हो, तो इस तरह का साउंड निकालते थे। तो ये थोड़ा सा इतना जाना, कूका का मतलब यही है कि कूका यहाँ पे एक साउंड से रिलेटेड है, एस टेसी, ठीक है, एस टेसी, ओके। नेक्स्ट आगे बात करते हैं, अंडर बाबा राम सिंह जो है, ये क्या करेंगे, ये सोशल रिलीजियस मूवमेंट स्टार्ट कर देंगे, यही कूका के अंदर ही हो जाएगा। जो वॉयलेंट एक्सप्रेशन होगा, मतलब काउ किलिंग वगैरह को नहीं क्यों मार रहे हो, उसके खिलाफ ये पूरा वॉयलेंट एक्सप्रेशन स्टार्ट होगा। तो इसमें कुछ हमको याद नहीं जाना। एक चीज जो है कि बाद स्टार्ट तो करेंगे भगत जवरमल और बाबा बालक, बट बाद में बाबा राम सिंह आएंगे और इसको कन्वर्ट करेंगे कूका मूवमेंट को सोशो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट।
साथ में बाबा राम सिंह पॉपुलर करेंगे आनंद मैरिज को, आनंद कारज मैरिज वही आप याद है जिसमें हम सिंपल मैरिज को फोकस करते हैं। साथ में 1872 में इसको डिपोर्ट कर देंगे रंगून में, क्योंकि ये कहीं ना कहीं ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी। आफ्टर पंजाब एनेक्सेशन ये रिलीजियस मूवमेंट जो है पॉलिटिकल मूवमेंट में तब्दील हो जाती है। और सेकंड एंग्लो पंजाब वॉर के बाद इसका जो नेचर है वो POPULAR UPRISING रिवोल्ट में, मतलब बेसिकली ये बोलना चाह रहा हूँ कि कूका जो 1840 में चालू हुआ, इनिशियली क्यों कैसे था, इनिशियली सोशल रिलीजियस मूवमेंट के रूप में था। बाद में जब पंजाब का अनेक्सेशन हो गया तो पंजाब का अनेक्सेशन होने के बाद ये पूरी तरह से कन्वर्ट हो गया किसमें, पॉलिटिकल मूवमेंट में, ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ हो गया कि तुमने हमारा पंजाब कैसे ले लिया, ठीक है। तो इतना सा इसके बारे में क्या क्या और पॉइंट याद रखना है, ये दोनों नाम भगत जवाहरमल इनिशियली इन्होंने स्टार्ट किया, बाबा राम सिंह ने इसको सोशल रिलीजियस मूवमेंट में लेके गया। बाद में इन्हीं बाबा राम सिंह का ही क्रेडिट था कि इन्होंने इसको किसमें कन्वर्ट करा, पॉलिटिकल मूवमेंट में। इनको डिपोर्ट कर देंगे रंगून के अंदर, ये इतना खास इंपॉर्टेंट है नहीं। कूका का मतलब क्या है, ये ध्यान रखिएगा, कूका, कूका क्या था, साउंड से रिलेटेड है, एस्टेसी का जो ड्यूरेशन में जो लोग निकालते थे, जो उसी फॉलोवर्स। बस आइए आगे बात करते हैं। फिनिश्ड, खत्म, खत्म हो गया भाई, है ना। अब तो सिर्फ वही है कि नेचर क्या था वो सब पढ़ने, तो मतलब मेंस के पॉइंट है, प्रीलिम्स के हिसाब से तो हमारा पूरा कहानी होगी खत्म। रिकॉर्डिंग में बंद कर रहा हूँ यहीं पे, चलो। तो नेचर ऑफ UPRISING before 1857, तो जरा देखते हैं क्या रहे नेचर क्या था। हमने कॉजेज पढ़ लिए, ठीक है, कौन कौन सी वो पढ़ लिया, अब इसका नेचर क्या था, क्योंकि नेचर ये अब आप समझ ही होंगे कि ये जो, जो पॉइंट हम पढ़ रहे हैं ये किसके लिए इंपॉर्टेंट है भाई, ये पूरी तरह से इंपॉर्टेंट है सिर्फ मेंस एग्जाम के लिए, ओनली फॉर मेंस। अच्छा ये, ये चीज़ ठीक है, ये मैं कर देता हूँ ओनली फॉर मेंस, तो अगर जब पढ़ोगे ना तो थोड़ा समझ आओगे कौन सा को छोड़ना है। इसको भी ले लेता हूँ ओनली फॉर मेंस, तो थोड़ा सा टाइम बच जाएगा जब पढ़ोगे तो, ठीक है। बाकी जगह में जहाँ मुझे लगेगा मैं मेंस का लिख दूँगा, जो प्रीलिम्स के हिसाब से वो तो मैंने स्टार बनाई रखा है, आप समझ जाओगे प्रीलिम्स के लिए। चलो देखते हैं क्या है नेचर। तो पहला तो ये था कि aim to overthrow the immediate oppressor. इनका मकसद तो कोई ईस्ट इंडिया कंपनी को खत्म करने का नहीं था, इनका मकसद इतना था कि उनका इमीडिएट ऑपरेसर जो लैंडलॉर्ड, जो लैंडलॉर्ड है या जो जमींदार है या जो मनी लेंडर, उनको खत्म करने का था। पूरी ईस्ट इंडिया कंपनी को खत्म करने का मकसद नहीं था इनका। तो एक तो ये नेचर था। दूसरा, keenness to restore the past condition. ये चाहते जो जैसे पहली कंडीशन चली वैसे चलती रहे। पहले हम लोग को टैक्स देना नहीं पड़ा था, पहले हम लोग जंगल में आराम से रह रहे थे कि क्यों जमींदार लेके आ गए, क्यों तो मनी लेंडर लेके आ गए, उनको भगाओ, हम तो पहले जैसे रहना चाह रहे हैं। तो एक तो ये चीज होगी, ठीक है। सोशल पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस, तो इसमें क्या है, rebel target were the political sources of their oppression. मतलब ये था कि सोशल पॉलिटिकल कॉन्शियसनेस का मतलब क्या है कि जो रिबेल थे उनका जो टारगेट होता था वो क्या होता था, political sources of their oppressor. जैसे मान चलो जमींदार है, तो जमींदार का पॉलिटिकल सोर्स क्या होगा, ये उसको टारगेट कर रहे हैं, ईस्ट इंडिया कंपनी हो गई या जो गैरिसन जो मौजूद होगा, जो आर्मी फोर्स मौजूद होगी वहां पे उनको टारगेट करेंगे। They also simultaneously try to bring social reform. Social reform आपने देखा कैसे, एग्जांपल जैसे ना कूका मूवमेंट का, तो कूका मूवमेंट ने किस तरह से बोला कि काउ किलिंग बंद करो, या जो आप पैसा खर्च करो, तो इस तरह से हर, हर मूवमेंट के अंदर कोई ना कोई सोशल चेंजेस हुए। तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं इन मूवमेंट का जो फॉर्मेट था वो सोशल पॉलिटिकल चेंजेस को भी बिलोंग करता, दिखाता है हमको।
चौथा था POPULAR character. अब POPULAR character, character का मतलब क्या है? These rebellion were political action of a POPULAR character, मतलब ये जो रिबेल कर रहे थे लोग, ये वही लोग थे जो वहाँ बिलोंग करते थे। मतलब आज मेरे साथ कुछ हो रहा है तो मैं और मेरी कम्युनिटी को लेकर मैं ही आगे बढ़ रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि कोई बाहर से बंदा आ रहा है और वो मेरे लिए लड़ाई लड़ रहा है। तो tribal uprising often involve the entire tribal population of a region. दूसरा रीजन ये भी था कि बाकी जो रिवोल्ट हो गए आगे 1857 में, तो उसके बाद अंदर क्या हुआ, सारे लोग पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। जैसे 1857 के रिवोल्ट में सबने पार्टिसिपेट नहीं किया, लेकिन इनमें क्या खासियत होती थी, ये POPULAR क्यों बोल रहा हूं मैं इनको, क्योंकि यहाँ जब भी रिवोल्ट होता था तो ये लोग खुद पार्टिसिपेट करते थे, वो पूरी पूरी कम्युनिटी, पूरी पूरी फॉरेस्ट कम्युनिटी जो उसमें रह रही है। लोकल लीडरशिप, लीडर बाहर से नहीं आ रहा, खुद का ही है, तो इसलिए एक इनका एक, ये भी कैरेक्टर था इसका। रीजनल एक्सटेंट है, मतलब अपने ही इलाके तक सीमित है, बाहर कहीं जा नहीं रहे। Drew strength from the ethnic ties, ethnic ties का मतलब है कि अगर जंगल से अगर मैं जुड़ा हुआ हूँ और मेरे फॉरेस्ट लैंड को कोई लेके जा रहा है तो मैं फिर उसके खिलाफ हो जाऊँगा, भाई तूने मेरी जमीन कैसे, तूने मेरे पेड़, पेड़ कैसे काट दिए, ठीक है, तो ये हो गया। नेक्स्ट है unequal nature of the war. लड़ाई, एक बेचारे किसान जो आदिवासी तलवार भाले लेके खड़े हुए हैं, तीर कमान, वो सामने बंदूकें मार रहे हैं, तो ये भी एक अपराइजिंग का नेचर रहेगा, ठीक है। तो ये सब था इनका टोटल नेचर जो मैंने आपको बहुत शॉर्ट में खत्म कर दिया, पूरे डिटेल में तो आप पढ़ लेना यहाँ से। अब लिमिटेशन क्या है, अब आता है ड्रॉबैक। इसका ड्रॉबैक जो रहा, ड्रॉबैक का मतलब जो चीज कमियाँ नजर आई इस रिवोल्ट के अंदर, इस अपराइजिंग के अंदर। तो पहली कमी थी कि लोकलाइज थी, अपने अपने रीजन में तो बाहर वालों को फर्क ही नहीं पड़ रहा, कोई भी जगह हो रही है तो उनको बस जो लड़ रहे हैं वो लड़ते रहो, बाकी लोगों को मतलब ही नहीं है, बाकी लोग मजे ले रहे हैं, चल छोड़ो उनका टेंशन, हम क्या जाने। दूसरा ट्रेडिशनल आउटलुक है, इनको कोई मतलब नहीं बाहर क्या चल रहा है, ये अपना वापस से वही आदिवासी तरह रहेंगे, हमें वापस से जंगल में रहना है, हमें कोई मतलब नहीं, हमें मॉडर्न थिंकिंग चाहिए नहीं। ऐसा नहीं है कि इनकी जो थिंक, जो लीडर्स थे उन्होंने कोशिश करी कि इन लोगों को मॉडर्नाइज करने की नहीं, वो वापस से अपनी बैकवर्ड दोबारा पहली पोजीशन को पाने की कोशिश कर रहे हैं। तो जो आउटलुक था वो काफी हद तक ट्रेडिशनल था इस ड्यूरेशन का। तो with total disconnect from the modern scientific world, tribal leader often projected themselves as a mercy of God who had ordered them to take up, मतलब देख रहे हो ना कितने अंधविश्वास है कि जो भी आ रहा, अब कोई किसी को उठा ला, बिरसा मुंडा को ले लो, सब भी अपने आप को क्या दिखा रहे हैं कि हम भैया गॉड के देवे विजय मच्छंदर, आप जो हमारी बातों को फॉलो करो, बात करता हूँ, हमें कुछ नहीं हो सकता। कई लोग तो ऐसे भी आए जिन्होंने क्लेम करा कि हम मर ही नहीं सकते, बाद में उनको गोली से मार दिया गया ईस्ट इंडिया कंपनी के। तो ये चीजें गलत थी। Fail to achieve their goal, to achieve हुआ नहीं, फॉरेन रूल का खत्म कर नहीं पाए, किया अपराइजिंग खत्म हो गई, कुछ हो नहीं पाया, क्योंकि अकेली लकड़ी आसानी से तोड़ी जा सकती है, जब लकड़ी बहुत सारी मिल जाए तो उनको तोड़ना बड़ा मुश्किल है, बड़ा होगा, स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ नहीं थी क्योंकि ये लोग बहुत आइसोलेटेड होकर लड़ते थे। सिग्निफिकेंस क्या है इनका? सिग्निफिकेंस यह है कि पहली बार ऐसा सिग्निफिकेंस, कुछ अच्छी चीज भी मिली। सिग्निफिकेंस ये है कि first expression of the protest, आज तक कभी प्रोटेस्ट नहीं हो रहे इनके खिलाफ, अब वो होने लगे, वो भी लोकलाइज लेवल पे। These uprising establish strong tradition of resistance, भले ही ये खत्म कर दिए गए बट वो चीज समझ में आ गई कि रेजिस्टेंस कैसे करा जाता है इनके खिलाफ। They mark a valuable prelude of the watershed, मतलब 1857 के रिवोल्ट का बहुत ही बड़ा बैकग्राउंड यहाँ से तैयार होगा, क्योंकि जो लोग है, जो मास है 1857 के रिवोल्ट का, वो तो यही ये अपराइजिंग देंगे, यही जमींदार, यही लैंडलॉर्ड, यही मनी लेंडर से जो जो सताए हुए लोग होंगे वही 1857 के रिवोल्ट में बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करेंगे। तो ये कुछ सिग्निफिकेंस रहेगा इन रिवोल्ट का। अगर ये नहीं होते, ये ये अपराइजिंग नहीं होती, ये सब कुछ नहीं होता, तो 1857 का रिवोल्ट कभी उतना सक्सेसफुल नहीं होता जितना वो हुआ था। अच्छा, अब एक और चीज मैं बताता हूँ। अभी तक जो भी मैंने आपको क्लासिफिकेशन किया वो कैसे करा, याद करो, नॉर्थ में, वेस्ट में, साउथ में, इसी तरह का क्लासिफिकेशन किया मैंने आपके सामने। बंगाल में कैसे हुआ, ईस्ट में कैसे हुआ। अब मैं आपको बता रहा हूँ, मेंस में क्वेश्चन एक तरीके से और आ सकता है। मेंस में आ सकता है define the politico religious movement pre 1857। अब इसमें क्या बोला, इसने कोई नॉर्थ नहीं बोला, कोई साउथ नहीं बोला, कुछ नहीं बोला, इसने पॉलिटिको रिलीजियस। तो देखिए इसमें क्या क्या लिख सकते हो, फकीरी, संन्यासी, दोनों का आप कंबाइन कर सकते हो, अलग अलग भी बता सकते हो। अलग बता दो ज्यादा अच्छा रहेगा, दो पॉइंट बन जाएंगे। संन्यासी को अलग बता देना, फकीरी अलग बता देना। मोपला, पागलपंती, फैराजी, वहाबी, कूका, ये सब के सब है जो पॉलिटिशियस और रिलीजियस, मतलब जिसका थोड़ा बहुत पॉलिटिकल भी इन्फ्लुएंस है और रिलीजन का भी इन्फ्लुएंस है, धर्म का इन्फ्लुएंस आ गया। तो धर्म से जुड़ी हुई अभी तक जितनी भी मैंने बताया उनमें सात ही थी, सात के साथ मैंने आपको बता दी। अब आपने पढ़ रखी हूँ, याद रखी हूँ, सात को चिपका दोगे आराम से। अब आ जाओ नेक्स्ट क्या सकता है, movement of the depose ruler zamindar, ruler और जमींदार की मदद से, मतलब जो हटा दिया गया हो जिसको ईस्ट इंडिया कंपनी ने, तो उसमें कौन आएगा, वेलू थम्पी, ट्रावनकोर, पॉलीगर रिबेलियन, ये बता चुका मैंने आपको। पॉलीगर याद करो, पॉलीगर कहाँ पे बताया, नीचे मैं शॉर्ट बता नोट पॉइंट के अंदर, कहाँ पर जब बात करता उसमें ट्रावनकोर के अंदर, तो वहां बात करी थी मैंने पॉलीगर के अंदर। फिर रिवोल्ट ऑफ राजा विजयनगर, इसी के अंदर बात करता पॉलीगर में। और दूसरा वगैरह वगैरह, हाँ वगैरह भी हो चुका है, वगैरह में होता है ना, वगैरह कहाँ पे बात करते हैं हमने, इधर वगैरह की लोकेशन क्या थी, वगैरह प्राइसिंग, ये ना गायकवाड़ और बड़ौदा के खिलाफ, ठीक है। तो एक ही हो गया क्लासिफिकेशन। फिर आता है movement of the dependent of the depose, कि डिपोज तो जा चुके हैं, उनके डिपेंडेंट, राजा को निकाल दिया, राजा के बेटे रिवोल्ट करेंगे या कुछ और डिपेंडेंट, तो उनमें कौन सा आएगा, रमोसी अपराइजिंग, इस तरह से सावंतवाड़ी रिवोल्ट हो गया, अहोम रिवोल्ट हो गया, कच्छ रिबेलियन हो गया। इसमें हमने कच्छ नहीं पढ़ा, बाकी सब पढ़ लिया ना, कच्छ रिबेलियन नहीं पढ़ा, अहोम पढ़ लिया, ये पढ़ लिया, कच्छ रिबेलियन नहीं पढ़ा, ये भी मैं ऐड कर दूंगा, पीडीएफ में ऐड कर दूंगा। ट्राइबल मूवमेंट में आते हैं, तो ट्राइबल मूवमेंट में अब ट्राइबल के बारे में बात करते हैं, तो ट्राइबल को तीन फेज में डिवाइड कर सकते हैं। पहला फेज है टिल 1860, दूसरा 1860 से लेके 1920 तक, और तीसरा आएगा 1920 से 1947 में। तो यहाँ पे आप याद करिए, हमने सैंथल पढ़ा था, कोंड पढ़ लिया, दोनों हमने पहले पढ़ लिए, ये नहीं पढ़ा अभी, मुंडा और कोया ये अलग है, ठीक है। और रंपा, मुंडा में भी कई सारे हो, तो मुंडा में पहला वाला हमने पढ़ा, पर इसमें भी वो तीन चार टाइम ड्यूरेशन तक है, तो मेन जो है, मेजर जो है वो 1820 से 1920 के बीच में रहा। ये भी तो एक अपराइजिंग थी, यस, मुंडा अपराइजिंग, ये मैंने बोला ये एक बार नहीं हुई, ये जैसे अगर मैं आपको एग्जैक्ट पूरे मुंडा अपराइजिंग में लेके चलूं, लास्ट में आप समझ जाओगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। ये देखो, एक सेकंड, रिकॉर्डिंग ऑन है, ठीक है, ये इसमें आइए, यहाँ बात करेंगे, यहाँ देखो आप, ये रहा मुंडा रिबेलियन। तो ये मुंडा रिबेलियन वही छोटा नागपुर प्लेटू में दोबारा होगा 1874 और 90। तो मेन हम इसके बारे में बात कर रहे हैं, वो रिबेलियन हो चुका है बट बाद में दोबारा होगा। तो दो बार रिबेलियन होगा, एक बार तो छोटा मोटा कुचल दिया जाएगा बट बाद में बड़ा रिबेलियन होगा 74 से 90, तो कितने लंबे टाइम तक ये रहेगा, तो इसके बारे में हम ज्यादा बात करेंगे। तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, जब मैं यहाँ पॉइंट बता रहा हूँ आपको तो हल्का सा जब पूरा पढ़ लोगे तो ज्यादा अच्छे से लिंक कर, अभी आपने पूरा पढ़ा नहीं है इसलिए लिंक नहीं कर पा रहे हो। तो मुंडा एंड कोया ये बाद में होगा, ये भी हम रंपा एंड चेंचू ये भी हम बाद में पढ़ने वाले हैं। So movement of the frontier tribes, अब ये अलग आ गया। देखो ये आपको मेंस के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, अगर मेंस में ऐसा आ जाए तो हमको कैसे लिखना है। और ये लिखने के लिए देखिए मैंने ये कई सारी किताबों से बनाया, इसलिए जिस बुक में ऐसा लिखा था वैसे मैंने वैसे बता दिया, और कुछ बुक में ये क्लासिफिकेशन ऐसे करी तो ये भी मैंने स्पेशली आपको बता दी कि अगर ऐसा क्लासिफिकेशन आए तो आप इसको आराम से मेंस में लिख पाए। अच्छा, फ्रंटियर ट्राइब क्या होती है? देखिए फ्रंटियर ट्राइब और नॉर्मल ट्राइब में क्या डिफरेंस है वो जरा समझना। Difference from rest of the tribal Indian दो तरीके से होते हैं, दो तरह से अलग है। ट्राइबल फॉर्म एंड ओवरवेलिंग, यहाँ पर जो ट्राइबल है वो ज्यादातर होते हैं, मतलब बहुत ज्यादा पॉपुलेशन ट्राइबल्स की होती है। बाकी जगह ट्राइबल छोटे मोटे रहते थे जो नॉर्मल ट्राइबल है, मतलब यहाँ पर फ्रंटियर ट्राइब का मतलब है बहुत बड़ी पॉपुलेशन इनकी होगी। दूसरा, this region was not completely integrated within the political system of the colonism. बाकी ट्राइबल लैंड क्या होते थे उसको आप इंटीग्रेट कर दोगे, मिला दोगे, बट ये बिल्कुल ही आइसोलेट रहते थे। फ्रंटियर ट्राइब मतलब बिल्कुल पूरी तरह से इनसे आइसोलेटेड है ईस्ट इंडिया कंपनी से या दूसरे रूलर से। तो ये दो डिफरेंस है फ्रंटियर ट्राइब के अंदर और नॉर्मल ट्राइब के अंदर। डिफरेंस इन these movement from, अच्छा अब ये तो बात हो गई इनके अंदर डिफरेंस, अब बात करना है इनके मूवमेंट में क्या अलग था फ्रंटियर ट्राइब की मूवमेंट में। They resented British penetration in their area, इन्होंने ब्रिटिशर को किसी भी तरह से आने नहीं दिया अपने एरिया के अंदर। दूसरा, movement under traditional chief continue much later than their in their plain. इसमें क्या बोला है कि होता क्या था कि जैसे प्लेन में क्या होता था कि प्लेन के अंदर जो मूवमेंट है वो पूरा पॉइंट दोबारा पढ़ाता हूँ, एक सेकंड, एक सेकंड। बेसिकली इसका मतलब यही है कि जो ट्रेडिशनल चीफ प्लेन के अंदर जो मूवमेंट को लीड कर रहे थे वो यहाँ पे ये चीज बाद में हुई कि चीफ आ रहा चीफ लीड कर रहा, ऐसा नहीं हो, बाद में स्टार्ट हुआ। पहले यहाँ पे नॉर्मली आपस में जो बस जिसके साथ हो रहा है वो काम कर रहा, बाद में इस, इस मूवमेंट को एक होता है लीडर ने लीड करना स्टार्ट किया, वो थोड़ा सा बाद में हुआ, प्लेन के कंपेरिजन में वो बाद में हुआ। अच्छा, इसमें कौन कौन सी है? खासी, सिंगपोस, रानी गाइदिन्ल्यू, चौर, हो, कोल, भील। इसमें से कुछ तो हमने पढ़ लिया है, कुछ हमने अभी नहीं पढ़ा है। तो जो नहीं पढ़ा वो मैं इंक्लूड कर दूंगा, कुछ बाद में हो जाएगा, कुछ अंदर ही हो जाएगा, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जो हमने नहीं पढ़ा वो हो जाएगा, मैं आपको बता ही देता हूँ हो क्या जाएगा, दो मिनट में बता ही देता हूँ। ये लो, ये मैंने इसके लिए भी मैंने नोट्स बनाए हुए हैं, एक सेकंड वेट करिए दो मिनट, ये भी बता देता हूँ, इसमें टेंशन लेने होते हैं, ये भी हो रखा है, ये भी मैंने बना रखे नोट्स। तो POPULAR RESISTANCE में, हाँ यहाँ जाइए, देखिए ये बनाए हुए नोट्स, ध्यान से देखो आप इसमें आप।
तो पॉलिटिकल रिलीजियस मूवमेंट के अंदर फकीरी अपराइजिंग पढ़ लिया, संन्यासी पढ़ लिया अपन ने, ठीक है, मोपला पढ़ लिया है, पागलपंथी पढ़ लिया है, फैराजी पढ़ रखा है, वहाबी पढ़ रखा है, कूका पढ़ रखा है, ये सब हो चुके हैं हमारे। Movement of the depose ruler के अंदर वेलू थम्पी पढ़ लिया है, कमेंट कर रहा है, मोपला हो तो गया, मोपला बता दिया, मोपला बता दिया दोस्त, मोपला वही तो था कि नायर और अरब के बच्चे जो आएँगे मोपला आएँगे, बता तो दिया कार्तिक। फिर movement of the depose ruler Velu Thampi पढ़ रखा हमने, ठीक है, वेलू थम्पी पढ़ लिया हमने। पॉलीगर रिवोल्यूशन के बारे में बात कर लिया, इसमें पॉलीगर में और ढंग से पढ़ लेते हैं, पॉलीगर में और डिटेल में दे रखा है यहाँ पे कि similar to the Rajput of North India given land in exchange of military services, मैंने बता दिया पॉलीगर के बारे में पहले बता दिया। क्यों कॉन्फ्लिक्ट हुआ कि टैक्स का कलेक्शन कौन करेगा, इस चक्कर में इनका पंगा होता है। कहाँ हुआ, जगह का नाम क्या, कर्नूल। फर्स्ट पॉलीगर वॉर होती है जिसका लीडर होंगे कत्ताबम्बा नायक, बाद में इसको हैंग कर दिया जाएगा। सेकंड पॉलीगर वॉर होगी, इसको नोन, इसको जाना जाता है साउथ इंडिया रिबेलियन के नाम से। यहाँ पे एक कर्नाटक की ट्रीटी होगी कंसुलेटरी पॉलिसीज में, और इसमें British assume direct control over the Tamil Nadu, ठीक है, खत्म। तो ये पॉलीगर के बारे में दो से तीन एक्स्ट्रा पॉइंट है, ये मैं नोट्स के अंदर इंक्लूड कर दूँगा, बेफिक्र रहो, स्क्रीनशॉट लगा दूँगा एज it is इसका। विजयनगर राजा के बारे में बात कर लिया, वगैरह राइजिंग के बारे में बात कर ली, रमोसी अपराइजिंग के बारे में बात कर ली, चित्तू सिंह ये है ना, कुरना जी हो चुका है, सावंतवाड़ी रिवोल्ट के बारे में बात हो चुकी है, फोन सावंत, अब देख लो आपको याद भी आ रहे होंगे। अहोम के बारे में बात हो गई, असम, गंधाधर, गंधाधर कोंवर हो चुका है। कच्छ रिबेलियन के बारे में बात हो चुकी है, राव भरमल, याद करो, याद हो चुकी है बात इसके बारे में। ट्राइबल मूवमेंट्स में नॉन फ्रंटियर फ्रंटियर ट्राइब्स के बारे में अभी मैं बता, बता रहा था, तो यहाँ पे भी आपने तीन फेजेस बताए सेंथल। अब इसमें सेंथल के बारे में देख क्या था, वीर सिंह, सिद्धू एंड कानू, ये पढ़ चुके हैं हम लोग सेंथल। कोंड के बारे में बात करेंगे, चक्रा विसोई, ये भी हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। मारिया एजेंसी याद करो, ठीक है। उसके बाद बात है कोंड, मैंने आपको खून से याद करवाया था। फिर मुंडा प्राइजिंग के बारे में बात करेंगे, तो मुंडा प्राइजिंग क्या आएगी, ये सरदारी लड़ाई, ये हम बाद में बात करेंगे। हालाँकि इसमें ये नहीं, ये हो चुका है, ये वीर सा मुंडा लीडर है, हाँ, ये हो चुका है, ये हो चुका है। छोटा नागपुर टेनेंसी ये भी हमने पढ़ लिया है। फिर कोया रिबेलियन आएगा, ये बाद में, बट फिर भी इसमें देख लो थोड़ा सा कि आंध्र प्रदेश और उड़ीसा के अंदर लोकेशन कौन लीड करेगा, तम्मा सोरा इसको लीड करेगा, जो माल, मालाकनगिरी का किंग होगा। रीजन क्या थे, क्योंकि टॉडी जो था ना, production of the toddy, toddy मतलब एक जो, टॉडी, टॉडी किसको बोलेंगे अपन, टॉडी के बारे में जो पता चला वो है drink made of alcohol liquor with hot water, sugar and sometime spices. तो मतलब दारू की तरह ही, तो उस पर प्रोडक्शन पे ये रिस्ट्रिक्शन लग जाएगी, और कुछ और रीजन भी होंगे जो हमने पहले बात कर ली है। 1886 के अंदर एक और अपराइजिंग होगी जिसको लीड करेगा राजा अनंतायर। तो इसमें कोया रिबेलियन के अंदर दो नाम इंपॉर्टेंट है, तोमा सोरा और राजा अनंतायर। दे आफ्टर थर्ड फेज आता है इनका फ्रंटियर ट्राइब्स के अंदर, जिसका ताना भगत नाम का एक इंपॉर्टेंट फीचर क्या है, ताना भगत। ताना भगत क्या है, tradition of bhakti was channelise into new movement identify as a Tana Bhagat. मतलब जो भक्ति करते हो, भक्ति को आप, आप एक तरह से मूवमेंट बता दी कि भाई अंग्रेजों के खिलाफ, इनके खिलाफ लड़ना है, तो उसको बोल देगा ताना भगत। तो क्वेश्चन आ सकता है कि ताना भगत क्या है, तो ताना भगत के बारे में ये रही इंफॉर्मेशन। इसमें पहला रिबेलियन होगा रंपा, जो रंपा के बारे में बात कर ली मैंने, आपको बता दिया मैंने, फिर भी ध्यान रखो कि ये मनी लेंडर के खिलाफ होगा, लेड बाय, इसको सबसे बड़ी बात है रंपा अभी तक जितनी भी रिबेलियन हो रहे थे उसको लोकल चीफ ही लीड करेगा, बट रंपा रिबेलियन को एक आउटसाइडर लीड करेगा जिसका नाम होगा अलूरी सीताराम राजू।
इस पर क्वेश्चन भी आ चुका है यूपीपीसीएस के अंदर, अल्लूरी सीताराम राजू रंपा रिबेलियन के अंदर। नेक्स्ट आता है चेंचू ट्राइबल मूवमेंट है, ये नल्लामलाई हिल्स के ऊपर होगा। Launch powerful forest satyagraha during the non cooperation movement, even Gandhi visited, तो यहाँ पे गांधी भी आया था। तो अभी तक गांधी का रोल नहीं आया, अब आपको ये भी आ सकता है कि किस मूवमेंट को गांधी ने भी विजिट किया था, तो वो है Chenchu tribal movement. Bhil movement की तरह ही है, मोतीलाल तेजावत के अंडर में ये फाउट होती थी। तो ये तो हो गई इस तरह। अब कुछ और देख लेते हैं इसमें। खासी अपराइजिंग है, सिंह पोज अपराइजिंग है, रानी गाइदिन्ल्यू मूवमेंट है, ये मैं अलग से बात कर लिया मैंने इसके बारे में, यहाँ नहीं करना, ठीक है। ये जो है ना, ये, इस, ये एक्स्ट्रा चीज है ये वाली खासी, ये मैं अलग से बात करूंगा, इन सबको अलग से लिखा हुआ है क्योंकि ये थोड़ा डिटेल में बात करनी पड़ेगी, तो इसको मैं अभी के लिए यहाँ स्किप करता हूँ, इसको बाद में डिटेल में डिस्कस कर लूंगा, ठीक है। बताइए चलेगा? हो चुकी है, उसमें फिर कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगी एक बार के लिए। अभी मैं वो वाली जो पीडीएफ पढ़ा है वो भी आपको नहीं भेजने वाला हूँ, अभी सिर्फ यही भेजूंगा जो मैंने पढ़ा है। ये पढ़ो, वो बाद में देखते हैं, वो अलग से देखेंगे। जल्दी बोलो प्लीज, जल्दी बताइए फटाफट। डन यहाँ तक चलेगा? ठीक है चलो। इसके बाद क्वेश्चंस हैं, अभी क्वेश्चंस हम बाद में करेंगे, पहले मैं आपको पीडीएफ भेजता हूँ बिना क्वेश्चंस के। पीडीएफ में क्वेश्चंस नहीं होंगे, पीडीएफ सेंड करता हूँ, आप इसको पढ़ो, थर्टी मिनट्स फोर्टी मिनट्स का टाइम लो, ग्रुप में मुझे मैसेज कर देना जैसे ही आपको याद हो जाए कि सर हम रेडी है क्वेश्चंस के लिए, मैं सीधा क्वेश्चन करना स्टार्ट कर दूंगा। चलो अब क्वेश्चन देखते हैं किस तरह के क्वेश्चन आते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, अब देखिएगा UPSC के क्वेश्चन को हमको कैसे टैकल करना, थोड़ा समझदारी से, समझदारी से टैकल करना है, ज्यादा फोकट में है ना, ओवर स्मार्ट नहीं बनना है, जितना हमने पढ़ा उसके हिसाब से बात करना है। क्योंकि अभी जो पढ़ा है क्या सोच के देखो, जब ये UPSC 2002 में क्वेश्चन आया उससे पहले भी इतना ही पढ़ा होगा लोगों ने, लेकिन अब यहाँ क्या क्वेश्चन दे दिया, which one of the following mountain tribes did the British first came into contact after the grant of the Diwani in 1765। तो आप मुझे बताओ, जब आपके सामने क्वेश्चन आएगा गारो, कुकी, खासी और टिपरासी, तो आप इसका क्या जवाब देते हैं अगर आपके पास ये क्वेश्चन आता तो बताइए ऑप्शन में प्लीज, जो आपने पढ़ा उसके बेसिस पे बताओ। मैं सभी ने एग्जैक्टली बिल्कुल सही जवाब दिया, इसका जवाब है खासी, ये वाला, क्योंकि बाकी का, का तो आपने कोई रोल इसमें देखा ही नहीं ऊपर पूरे में, तो उतना डिटेल में देखो UPSC ने क्वेश्चन जरूर ऐसा पूछा कि थोड़ा डिटेल लगता है, बट वो डिटेल था नहीं, वही था जो हम पढ़ के आ रखे। अगर मोटा मोटा जानना है तो आ जाइए जरा खासी रिबेलियन में चलते हैं, समझ जाओगे, मैं दिखाता हूँ कहाँ पे बात हुई थी इसके बारे में। ओ मुंडा पागल मध्य होम खासी आ गए देखो, ये हालांकि 1829 में था, बट इससे पहले ही ये ऑक्यूपाई हो चुका था, ड्यूरेशन तो इससे बहुत पहले थी, बट रिवॉल्ट 1829 में हुआ, ऑक्यूपेशन तो इससे बहुत पहले ही हो चुका था। तो खासी के बारे में हमने पढ़ा था, खासी हिल्स कहाँ पर है, जैनतिया और गारो हिल्स के बीच में आती है। या कहीं भी गारो हिल्स का ऑक्यूपेशन मैंने नहीं बोला, ना ही मैंने जैनतिया हिल का ऑक्यूपेशन बोला, खासी हिल का ऑक्यूपेशन हुआ जो ईस्ट इंडिया कंपनी ने किया था, ठीक है। तो ये यहाँ से आया था, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं था, स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं था, थोड़ा सा घुमा फिरा के था, बट हाँ कर सकते हैं, अगर थोड़ा दिमाग लगाओ तो किया जा सकता है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
ठीक है, अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने, बताइए जवाब दीजिए। Which one of the following revolt was made famous by Bankim Chandra Chatterjee novel Anand Math? तो आनंद मठ में किसके बारे में बात की थी बंकिम चंद्र चटर्जी ने, किस रिबेलियन के बारे में? बिल्कुल कमेंट बताइए। बिल्कुल बिल्कुल ठीक, एग्जैक्ट हंड्रेड परसेंट ठीक है। निकिता का जवाब नहीं आया, निकिता आपको जवाब दो। ये भी हम बात कर चुके हैं, मैंने बताया था आपको संन्यासी, संन्यासी फकीर एंड संन्यासी, उसमें फकीरी नहीं संन्यासी वाले, तो संन्यासी के बारे में बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपने नोबल आनंद मठ में लिखा और आनंद मठ से ही आ, क्या लिया था, Vande Mataram. Next, which of the following provide a common factor. अब ये बहुत ध्यान से सुनना, ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि इसमें क्या होगा, आपको ये बताना कौन सा एक कॉमन फैक्टर था जो ट्राइबल इनकर्शन हुआ था नाइनटीन सेंचुरी में। उसके नाइनटीन सेंचुरी का मतलब वही है प्री 1857, और बाद में भी आप जोड़ सकते हो। तो पहला तो है introduction of new system of land revenue and taxation, हाँ हुआ था, ये भी हो सकता है, हुआ था। Influx, influence of the foreign religious missionaries, maybe ये कोई मतलब इतना खास रीजन मुझे लगता नहीं कि फॉरेन मिशनरीज को खिलाफ उन्होंने रिवोल्ट कर दिया, ऐसा तो कुछ खास हुआ नहीं। राइज ऑफ ए लार्ज, आप कमेंट में अपना जवाब दे सकते हैं। Rise of a large number of money lender, traders, revenue farmers as middle man in the tribal area, and एक है complete destruction old agrarian order of the tribal community. बताइए पहले आपका आंसर क्या है, चेक करते हैं फिर मैं बताता हूँ पास। देखिए अब समझिएगा इसका सही आंसर क्या होगा। ये हो गया, देखिए इसका सही आंसर क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। बी तो किसी कीमत पे होगा नहीं, बी तो कट हो गया, ठीक है। अब आते हैं ए में, सी में और डी में, यही सबने आंसर दिए हैं ए सी और D. The complete disruption of the old agrarian order of the tribal community, maybe, maybe हम सोच सकते हैं ये हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है और ये भी, तीनों ही सही आंसर है, एग्जैक्टली तीनों ही करेक्ट है, तीनों में कोई भी आप गलत नहीं बोल सकते। लेकिन हमें यहाँ बताना मोस्ट प्रोबेबल आंसर, एक कॉमन फैक्टर जो आपको लगता है, तो अब उसके लिए हमको दोबारा एक बार सोचना पड़ेगा कि सारे रिबेलियन, सारे अपराइजिंग हो गए थे, ज्यादातर की हो रहे थे, ज्यादातर के पीछे रीजन थे जमींदार, लैंडलॉर्ड या मनी लेंडर। याद करो ज्यादातर जितने भी अपराइजिंग हुई, मैक्सिमम अपराइजिंग इन्हीं के खिलाफ। मोपला ले लो, सबसे अच्छा एग्जांपल है। मोपला किसको डायरेक्टली किसके खिलाफ थी? हिंदू के खिलाफ। हिंदू में भी कौन, जो हिंदू लैंडलॉर्ड थे, जमींदार थे, उनके खिलाफ। तो ज्यादातर अपराइजिंग के पीछे रीजन, मैं एक तीनों में से किसी को गलत नहीं बोल रहा, लेकिन हमें यहाँ मजबूरी है कि तीनों में से किसी एक को टिक करना है, तो फिर मुझे सारी अपराइजिंग को दिमाग में लाना पड़ेगा कि भाई क्यों हुआ, ज्यादातर जमींदार लैंडलॉर्ड उनके खिलाफ था। तो अगर इन तीनों में हमें टिक करना हो तो हमें सी को टिक करेंगे, थर्ड का सी, ठीक है, इस तरह से। ए भी ठीक है, डी भी ठीक है, मैं तो गलत नहीं बता रहा, बट अगर कॉमन फैक्टर बात करें तो सी ज्यादा एक्यूरेटली नजर आता है। बोलिए कोई डाउट? अब चौथा क्वेश्चन जो है इसमें क्या है, आफ्टर the Santhal uprising. अब सेंथल अपराइजिंग के बारे में बात हो रही है, कौन सी सेंथल, तो उसके लिए मैं चाहूँगा एक बार हम सेंथल के ऊपर ट्रांसफर हो जाते हैं, देख लेते हैं पहले, फिर हम इसको क्वेश्चन को बाद में अटेंड करते हैं, क्योंकि अभी आपने जस्ट अभी पढ़ा है तो उतना अच्छे से याद नहीं होगा, बट देख लेते हैं सेंथल अपराइजिंग। जो जो चीज मेन मुझे लगी, अच्छा ये आ गया सेंथल। क्या था इसके अंदर कि राजमहल हिल के पास हुई थी सर, दीवाने खो जगह में हुआ था, और भागलपुर राजमहल डिस्ट्रिक्ट के बीच में पड़ता है। यहाँ पे बाद में पहला रिबेलियन बीर सिंह ने लीड किया था, दूसरा सिद्धू कानू ने लीड किया था, जिन्होंने ट्रांसपोर्टेशन लाइन जो रेलवे, पोस्टल और ये उनको कट कर दिया था। फाइनली इसको पैसिफिक पैसिफाई पॉलिसी के तहत सेंथल परगना बना दिया गया था। सेंथल परगना के बारे में स्पेशल चीज और है कि सेंथल परगना के अंदर ये था कि इनका बिल्कुल डिफरेंट सेटअप था। डिफरेंट सेटअप का मतलब है यहाँ जो जमीन होगी वो कोई भी सेंथल बंदा किसी नॉन सेंथल को नहीं बेच सकता। मतलब इसमें कोई अगर बंदा ठहरा है, जिस तरह मान लो मसूरी हो गया या हिमाचल प्रदेश में कोई जगह होगी, तो यहाँ कोई जो लोकल है वो किसी इसका जो इसका सेंस ये सेपरेट डिस्ट्रिक्ट में कि यहाँ की जमीन आप किसी और को ट्रांसफर नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये पॉइंट है हमें। अब इसके ये पढ़ने के बाद अब उस क्वेश्चन पर अब अटेम्प्ट करते हैं। मैंने आपको दोबारा रिकॉल भी करा दिया, थोड़ी सी आसानी रहेगी क्योंकि अभी जस्ट अभी पढ़ा है। चले आ जाइए, अब बताओ आंसर, चेक करो और आंसर बताओ। वीडियो पॉज कर लो यूट्यूब पे और अब बताइए आंसर। तो इसका जवाब होगा दोनों। ये पॉइंट तो मैंने मेंशन कर दिया था, ये मैंने मेंशन नहीं किया था, ये मैंने आपको बता दिया कि इस सेपरेट डिस्ट्रिक्ट बनाने का मतलब क्या है। कुछ मैंने आपको वहां बोला था कि सेपरेट प्रिविलेजेस मिलेंगे। सेपरेट प्रिविलेजेस यही है कि सेंट्रल अपना लैंड ट्रांसफर नहीं कर सकते किसी नॉन सेंट्रल, तो उनका लैंड उनके पास बना रहेगा, कोई बाहर से आउटसाइडर नहीं आ सकता, इसका मतलब ये था, ठीक है। तो वो पॉइंट वहां मेंशन नहीं किया था, वो मैंने यहाँ से आपको बता दिया। तो इस तरह से चार UPSC में क्वेश्चन आ रखे हैं। UPSC 2018 का लेटेस्ट ही क्वेश्चन है, हो गया। अब क्वेश्चन आता है कि चलो चलो सर अज्यूम करते हैं ये हम UPSC में जाते हैं <coughs> तो आपने तो नोट्स में तो लिखा ही नहीं था पॉइंट, नोट्स में लिखा मतलब बुक में था ही नहीं पॉइंट, तो हम कैसे करते हैं इसको UPSC में? अज्यूम करो UPSC पहुंच जाते हैं, हम कैसे करते हैं? तो अब सोचो कैसे आप इसको करते हैं। पहला सही है, ये तो कंफर्म है, ऑप्शन हम जान नहीं सकते। अब हमें ये सोचना है कि दूसरा सही है या नहीं। तो यहाँ कॉमन सेंस भी अगर लगाते ना कि अगर कोई सेंथल परगना बना जा रहा है, स्पेशली बना जा रहा है, तो कुछ तो उसको स्पेशल प्रिविलेज मिली होंगी। तो क्या ये किसी स्पेशल प्रिविलेज को इंडिकेट कर रहा है? यस, ये एक स्पेशल प्रिविलेज को इंडिकेट कर रहा है। तो अगर मुझे 50-50 में यस और नो में टिक करना होता तो मैं इसको यस पे टिक करता, अगर थोड़ा दिमाग लगा लेता तो। चलिए नेक्स्ट, ये मेंस का क्वेश्चन आ चुका है इसमें। तो ये क्वेश्चन तो discuss the character of the major tribal uprising in British India in the nineteen century, बता देंगे आराम से, सारे कैरेक्टर बता देंगे, पूरा बड़ा कर रखा हूं आपको। चलिए आगे बात करते हैं, कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन है। अब एक एक करके मैं आपको सारे क्वेश्चन दूंगा, करने का मौका आप ही को मिलेगा, मैं आपका वेट करूंगा आंसर को। चलिए पहले क्वेश्चन आंसर बताओ, पढ़ लो यूट्यूब पर जो देख रहे हैं, वीडियो रोक सकते हैं, खुद ट्राई कर सकते हैं, बाकी आंसर बताइए। तो आप सबके हिसाब से थ्री ओनली है, ये है इनकरेक्ट बताना था, ये नोटिस कर लिया आप लोगों ने, इनकरेक्ट हमको बताना था। तो अब देखो कैसे करना है इस क्वेश्चन को। कोल्हापुर रिवोल्ट को गडकरी ने लीड करा, ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। गडकरी में भी कौन, फोंड सावंत, जो गडकरी लीडर थे फोंड सावंत, तो ये तो ठीक है, ये तो सही है। तो पहला तो कंफर्म में सही हो गया, तो पहला तो कंफर्म में सही हो गया, इसका मतलब पहला तो इनकरेक्ट में तो फर्स्ट तो हो नहीं सकता, तो ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, और दोनों में थ्री है, इसका मतलब थ्री तो कंफर्म है, तो थ्री तो हमको पूछ सुनना भी नहीं है। अब आता है सेकंड पे, क्या सेकंड है या नहीं है, जरा पढ़ते हैं। As the result of Surat salt agitation the British government has forced to rule, ये तो बिल्कुल सही है, ये सही है, इसका मतलब है तो इनकरेक्ट बताना, इसका मतलब ये भी नहीं होगा, तो खाली थ्री ओनली। और थ्री क्या बोला था, Bhil uprising word spear spear का मतलब होता है नेतृत्व करना, लीडर, लीडर, लीड करना, बाय the अब ओरिजिन, नो ये तो गलत है, जितने भी अपराइजिंग होती है वो लोकल ही लोग करते थे, बाहर से आगे कोई नहीं करने वाला था। सिर्फ एक जगह ऐसा हुआ था जहां जो लीड किया था वो किसी और ने किया था, आउटसाइडर ने किया था। बता सकते हो कौन सी थी वो?
नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन का जवाब दो। सेकंड क्वेश्चन आपके सामने इसका जवाब दीजिए। मैं थोड़ा बड़ा कर दूँ सेकंड क्वेश्चन को, ये लीजिए। जवाब दीजिए सेकंड क्वेश्चन का। सेंथल अपराइजिंग आप बहुत आराम अच्छे से पढ़ चुके हैं। मेरे हिसाब से बहुत आसानी से जवाब दे देंगे। आप बताइए मुझे द सेंथल ट्राइब और <laughs> मतलब ये ये लिखे हैं कि ये इनहेबिटेट करते थे सेंथल अरे सेंथल परगना कहाँ से आ गया भाई? सेंथल परगना तो बाद में बनाया सेंथल रिबेलियन के बाद में। तो, तो पहले से कोई सेंथल परगना नाम की कोई चीज़ ही नहीं थी। फिर बोले द सेंथल रिबेलियन के बाद गवर्नमेंट इसको दमने खो दमने खो में वो लोग रहते थे। दमने खो के अंदर रहते थे हाँ? देखो आ जाओ जल्दी से देख लो सेंथल के अंदर ताकि टेंशन खत्म हो ये ना समझ में आए कि भाई हमें कोई दिक्कत है। हर चीज़ मैं आपके सामने दिखा देता हूँ। ये ये रहा देखो। तो दमन खो में वो रहते थे, ठीक है? और बाद में जो बनाएगी वो है सेंथल परगना, ये चेंज है। तो उसमें उल्टा दे रखा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड आंसर बताओ फटाफट ये रहा। ये arrange the following uprising the chronological order ओहो बाप रे बाप, ये खतरनाक क्वेश्चन आ गया। चौ फेरा तो इसको कैसे याद रखना है? इसका तरीका, ऐसे क्वेश्चन आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है UPSC में। तो कैसे याद करना है बताता हूँ। मैंने जहाँ तक कोशिश करी है कि जो भी मैंने अपराइजिंग लिखी है, उनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में ही लिखा है। मेरी कोशिश यही रही, पर फिर भी एक बार आप, हो सकता है मुझसे कोई गलती हो गई लिखने में। आप ये डेट देख के उसके अकॉर्डिंगली इसको जमा लेना। हालाँकि मैंने कोशिश की है, देखो चेक कर लेते हैं। सिक्सटी थ्री सिक्सटी थ्री के बाद सिक्सटी सिक्स उसके बाद eighty three seventy eighty three उसके बाद एटीन ट्वेंटी एटीन ट्वेंटी बाद एटीन ट्वेंटी भी चल रहा ठीक है। Eighteen twenty five eighteen twenty eight eighteen twenty nine eighteen thirty eight eighteen thirty seven thirty fifty six. अच्छा ये फिफ्टी वन में खत्म हो गया, ये फिफ्टी सिक्स तक लंबा चला, इसलिए इसको बाद में लिख दिया। ठीक फिफ्टी सिक्स फिफ्टी सेवन ठीक है फिफ्टी फाइव फिफ्टी सिक्स ठीक है, इन दोनों में आप ऊपर नीचे कर सकते हो। और देर आफ्टर बता मतलब ये ऑलमोस्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में ही है। तो इस ऑर्डर को भी अगर आप जब लिखोगे ना तो लिखते टाइम प्रैक्टिस कर लेना, एक दो तीन चार जब याद करो रिवाइज में तो मेरे हिसाब से हो जाएगा काम। तो ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट क्वेश्चन था, मैं इसको नहीं बोलता कि आप कर पाओगे, तो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर बता पाना थोड़ा सा मुश्किल है। चलिए फोर्थ भाई को अरे ये जो कंड अपराइजिंग है, कंड वो ये कौंड कौंड वाला, ये वही कौंड है, कौंड का ही दूसरा नाम है कौंड अपराइजिंग। कौंड कौन सा? वो खून वाला, कौंड अपराइजिंग है ना, खून वाला, उड़ीसा वाला बोला था मैं, खून कौंड ये वाला जो मैंने बोला था उड़ीसा के अंदर, जहाँ पे वो वो चक्रा विष्णु करके था ना, जिसमें जो ह्यूमन सेक्रीफाइस होता मरिया एजेंसी, ये वही है कौंड वाला। इसको कंड लिखा हुआ है, कई जगह कौंड लिख देते हैं तो उसको कंफ्यूज मत होना, मैं तो खोल देता हूँ एक बार आपके लिए दोबारा से। ये आ गया था कौंड अपराइजिंग, ये मरिया एजेंसी जो होती थी ह्यूमन सेक्रीफाइस वाली, और चक्रा विष्णु ने इसको लीड किया था। जहां कहाँ जगह कहाँ पर थी? कालाहाड़ी, पटना, गुमसर और चाइना की मेडी। अब आओ, अब बताओ अपने क्वेश्चन का आंसर, ये लीजिए, अब बताइए, कोल, फैराजी और <coughs> कंड, आंसर बताओ क्या होना चाहिए। सिंपल है, बहुत सिंपल है। अगर आपको सिर्फ फैराजी पता है, और फैराजी के टाइम पे ये वेस्टर्न बंगाल नहीं थे, ईस्टर्न बंगाल थे, ये यहाँ थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और ये लोकेशन मैंने आपको बोला, लोकेशन तो आपको बिल्कुल याद रखनी रखनी है, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं चलेगा। तो फैराजी कहाँ थे? ईस्टर्न बंगाल में, ये ध्यान रखिएगा। बस यहीं से क्वेश्चन क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। अगर ये आपको पता होता तो आपको कौन गणपत पता हो नहीं भी तो भी चलेगा।
तो देखो कहाँ पर है ये। तो कंड आपको पता हो नहीं हो तो भी चलेगा। ये है आपको पता सेकंड तो गलत है, तो सेकंड गलत है तो कंफर्म सेकंड तो होगा ही होगा, ठीक है, तो सेकंड तो होगा ही होगा, होगा। तो अब बचा क्या, आपको क्या बताना है, करेक्टली मैच, तो ये तो गलत मैच है, ठीक है, तो ये तो मतलब नहीं होगा, करेक्टली मैच पूछा ना, सही बताना, तो ये नहीं होगा, तो ये नहीं होगा, तो ये गया, ये गया, ये गया, सी ऑप्शन रह गया, फिनिश। आगे फिफ्थ का, पांचवा आंसर बताओ, फाइव का D, Ulgulan, the uprising was locally known as Ulgulan. अब आपको एक, एक ताज्जुब होगा, इस साल UPSC 2020 का क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूं अभी, इसको मैं पीडीएफ को रोक रहा हूं, इस साल UPSC 2020 का क्वेश्चन दिखाता हूं आपको, 2020 का UPSC 2020 का जो क्वेश्चन है वो जरा देखिए एक बार, रिकॉर्डिंग ऑन है ना, ओके, UPSC 2020 का ये रहा क्वेश्चन, क्या लिखा हुआ है, the reference to the history of the Ulgulan और ग्रेट टुमलेट, ये किससे जुड़ा हुआ है, ये UPSC 2020 का क्वेश्चन है इस साल का, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इस बुक के अंदर तो बुक हर बुक के अंदर देखा था, बहुत पहले से दिया हुआ था, और सिंपल सा यही क्वेश्चन आ गया बिट के कि ये उलुगान क्या होते हैं, ये किससे जुड़े हुए हैं। तो फिलहाल मुझे कंफर्म पता है कि जो मेरे उलुगान है इनका सेंथल से तो कोई रिलेशन है नहीं, कोई दूर नाता तो है नहीं, तो ये तो कभी हो नहीं सकता। दूसरा, uh, the uprising was led by the Karam Shah and Tipu Shah, no, ये तो तो पागलपंती लेड कर रहे थे, करम शाह और टीपू शाह ने जो अपराइजिंग लीड किया उसका नाम था पागलपंती, तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, डी हो गया। छठा, which of the following pair is correctly matched, बताओ आंसर बताओ, अब बताओ। ये जो मूसा शाह है, <clears throat> Musa Shah, ये तो उसमें था ना शायद फकीरी एंड संन्यासी के अंदर, मूसा शाह, इसका मतलब ये नहीं है, फकीरी, ये फैराजी है, फकीरी नहीं है, तो ये गलत हो गया, तो पहला तो होगा नहीं, तो ये गया, ये गया। अब या तो ये हो सकता है या ये हो सकता है, तीन दोनों मारे तो तीन चेक करना नहीं आपको, दो चेक कर लो। पागलपंती में टीपू शाह सही है, टीपू शाह और करम शाह ये दो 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 थे, तो इसका मतलब कौन सा सही होगा, बी, सिक्स का बी। चलिए सेवन का आंसर बताइए, सेवन का क्वेश्चन ये रहा और बाकी यहाँ पर है, बताओ आंसर, सबका सही है। The colonial administration encourage tribal isolation, no, कोई ट्राइबल को आइसोलेशन थोड़ा रखते तो उनको ट्राइबल को जगह जगह ले लिया, वो बेचारे कहाँ से आइसोलेशन रहेंगे, तो ये तो गलत हो गया। The British recognise tribal as a zamindar, गलत बात है, ट्राइबल को कहाँ जमींदार रिकॉग्नाइज किया था, उन्होंने जमींदार ज्यादातर आउटसाइडर आए थे, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, और इसका आंसर हो गया डी। इस बुक में आंसर गलत दे रखा है, इसमें आंसर दे रखा है टू ओनली, जो कि गलत है, सेवन का डी आंसर होना चाहिए, तो सेवन का यहाँ आंसर जो है वो होगा डी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पाते हैं, एट्थ क्वेश्चन, बताओ आंसर। दिकूस के बारे में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था, दोबारा बताता हूँ, मैंने लिखा था और समझाया भी था आपको, बट आपने शायद ध्यान नहीं दिया। देखिए ये शायद मोपला के टाइम पे मैंने आपको बताया था, मोपला रेबिलियन के टाइम पे। एक सेकंड, मोपला कहाँ पर है, I think मैंने मोपला के टाइम में बताया होगा, एक मिनट चेक करता हूँ कहाँ था ये।
ये देखो मुंडा अपराइजिंग के ड्यूरेशन मैंने बोला एक्सपेलिंग दिकूस, दिकूस के बगल में लिखा आउटसाइडर जो बाहर से था उनके लिए। तो ये मुंडा के अंदर ही मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया था कि कहाँ पे हमने दिकूस टर्म को डील किया था, ठीक है। तो इसलिए एट्थ क्वेश्चन आराम से है, दिकूस का मतलब था आउटसाइडर। चलिए नाइन्थ क्वेश्चन पाते हैं, बताइए। नाइन्थ का कुछ पोर्शन तो ये रहा और कुछ पोर्शन ये रहा। अब अहोम में गमोदर कोंवर बिल्कुल सही है, कंड वही कोंड चक्रा विष्णु ये भी बिल्कुल ठीक है, ठीक है। पीजेंट अपराइजिंग रंगपुर, रंगपुर के अंदर सब तीनों सही है, ठीक है। विच इज इनकरेक्ट, गलत सारे सही है, तो इसका आंसर डी, नाइन का हो जाएगा डी, सारे बिल्कुल सही मैच है, ठीक है। टेंथ का आंसर बताओ, लास्ट क्वेश्चन है, टेंथ का आंसर बताइए। देखिए इस क्वेश्चन में क्या कर सकते हैं, ये जो क्वेश्चन है इसमें ये तो कंफर्म पता है आप लोगों को कि सेकंड वाला तो नहीं है, ये तो कंफर्म पता है कि एक बो एंड ओरो से वो कहाँ से इक्वल फाइट देंगे, तो इक्वल वॉर वाली तरफ ये तो गलत है, तो सेकंड तो गलत है, इसका मतलब ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, बचे दो ऑप्शन, या तो बी होगा या डी होगा। इसका मतलब तीसरा तो बिल्कुल सही है, तीसरे पर तो आपको सोचना नहीं। अब आता है फर्स्ट के ऊपर, पढ़ते हैं फर्स्ट क्या है, the tribal attack all outsider whether European और इंडियन। अब ये थोड़ा सा डिबेटेबल है, बट इस बुक के हिसाब से जाओ तो इस बुक में ऑप्शन नंबर ये दिया डी, मत इसके हिसाब से ये भी गलत है। लेकिन अगर जितना हमने पढ़ा है उसमें हमने चीज नोटिस करी कि जब, अ, ट्राइबल्स जब रिवोल्ट करते थे तो किसी को नहीं बख्शते थे, और आउटसाइडर वो उनके लिए सारे आउटसाइडर इक्वल ही होते थे। तो अगर उसके हिसाब से जाएं तो मेरे हिसाब से ये वन एंड थ्री होना चाहिए, बट यहाँ बुक में डी दिया हुआ है तो थोड़ा सा डिबेटेबल हो सकता है। और जितना हमने अभी तक पढ़ा, हमने कई जगह पढ़ा कि जब ट्राइबल अटैक करते थे तो आउटसाइडर किसी को नहीं छोड़ते, जो भी आउटसाइडर उनके लिए पूरे उनको सबको, क्योंकि उनका पूरा पंगा ही आउटसाइडर से था, ये थोड़े यूरोपियन से, जो इंडियंस जमींदार भी तो होते थे। तो मेरे हिसाब से ये क्वेश्चन का आंसर भी यहाँ बुक में गलत दे रखा है, तो यहाँ भी टेन का होना चाहिए आंसर बी, पहला और तीसरा, ये दोनों मुझे सही लग रहे हैं, बुक में डी दिया हुआ है तो वो मेरे हिसाब से गलत है, इसका मतलब चाहिए बी, ठीक है। और आपको भी ये लगता है, सभी लोगों ने, सभी लोगों ने बिल्कुल सेम बोला जो मैंने बोला है। अगर मैं गलत होता तो एक का आंसर भी तो कम से कम डी आना चाहिए था। अच्छा आया, एक का आंसर डी आया, हाँ तो हो सकता है, मैंने बोला डिबेटेबल है, इसमें अपन एग्जैक्टली नहीं बोल सकते कि क्या होना है, मैं क्योंकि थोड़ा सा ये प्रीलिम्स के हिसाब से क्वेश्चन फ्रेम किया जाता है तो कई बार कुछ क्वेश्चन में इस तरह फ्रेम कर देते हैं एग्जैक्टली बोल पाना थोड़ा सा मुश्किल है। ये UPSC टाइप का क्वेश्चन होगा, UPSC में चलो डिबेट, UPSC के, UPSC के क्वेश्चन में डिबेट हो जाती है, फिर तो ये तो चलो एक बुक का क्वेश्चन है, ठीक है। चलो अब प्रैक्टिस क्वेश्चन देखते हैं मेंस के लिए। Discuss the various factor that were responsible for the uprising that took place in the, ये बता दो आराम से। फिर सेंथल और सन-, संन्यासी अपराइजिंग के बारे में बताना है। The colonial administration change the relationship of the tribal with their land and forest, ये पूरा एक्सप्लेन कर देना, ये आपने जो मैं सीखा उसके हिसाब से। Despite the limitation, the pre-1857 peasant and tribal uprising was significant in many ways. Significance बता देना जो मैंने वो तीन सिग्निफिकेंस बताए थे। Discuss the nature of popular, nature बताना जो मेरे को पहले बता चुका हूँ, पूरा कैरेक्टर बता चुका हूँ। तो इसी के साथ ये चैप्टर होता है खत्म। अब नेक्स्ट चैप्टर पे बात करते हैं जो है रिवोल्ट ऑफ 1857।